के लिए आया था आपने वहाँ ये कर दिया उसको।
Hello students, good good evening to everyone. Yes, <laughs> बच्चे जुड़ रखे हैं, प्रिंस, नेहा, पूजा, प्रशांत, सभी का वेलकम करती हूँ। बच्चों सबसे पहले हम देखेंगे कि आज के टॉपर कौन है, देन हम हमारी क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो सब लोग एक बार जल्दी से जुड़ जाइए क्लास से, फिर हम हमारी क्लास को स्टार्ट करें। तो बच्चों हम देखते हैं कि आज के रिजल्ट में दो बच्चों के सेम नंबर आए हैं, मोनिका है और अभिषेक है, दोनों के 40-40 नंबर आए हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर टॉपर कौन बनेगा। तो बच्चे लोग अब सो गए क्या? पहले तो आपस में बातें कर रहे थे, हाँ, और मैं जैसे यही सारे के सारे बच्चे ऑफलाइन वापस चले गए। यस, गुड इवनिंग सभी को, खुशी, संजय, खुशी राम, सभी को वेरी गुड इवनिंग। अब देखिए यहाँ पर हम टॉपर डिसाइड करते हैं बच्चों। यहाँ पर मैं ये स्लिप उठा रही हूँ आपके सामने और देखते हैं कि फटाफट से गुड इवनिंग करके भेजो, है ना, फिर क्लास को स्टार्ट करें। वेरी गुड। आज के टॉपर है बच्चों मोनिका, ठीक है, तो मोनिका को कॉन्ग्रेचुलेसन। बच्चों आज की टॉपर है मोनिका, तो मोनिका को कॉन्ग्रेचुलेसन। और इसके साथ ही हम हमारी क्लास को स्टार्ट करेंगे, इसी के साथ हम हमारी क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो फटाफट से जुड़ जाइए एक बार। यस, तो देखिए बच्चों हमारा क्वेश्चन आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, आ, आज के क्वेश्चन जो है न्यूमेरिकल भी है, कुछ जो है बच्चों थ्योरी बेस्ड भी है, ठीक है। तो आप लोगों को फटाफट से जवाब देना है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आज भी आने वाले हैं, तो हो सकता है कि कल वाले एग्जाम में यहाँ से कुछ क्वेश्चंस बन जाए आप लोगों के लिए, ठीक है। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है कि mirage in an example of मृग तृष्णा एक उदाहरण है। आपको ऑप्शंस दे रखे हैं बच्चों, पहला है अपवर्तन, दूसरा है पूर्णांतरिक परावर्तन, तीसरा है विक्षेपण, चौथा है विवर्तन, ठीक है। अच्छा अभिषेक भी है, यस अभिषेक का भी वेलकम करती हूँ, ठीक है। यस सभी को गुड इवनिंग। अब देखिए यहाँ पर आपको बताना कि mirage in an example of, बच्चों यहाँ पर हमने जब पहला ऐसा क्वेश्चन किया था तब तब वहां पर केवल ऑप्शन जो है अपवर्तन दे, दे रखा था। यहाँ पर बच्चों दोनों ऑप्शंस आपके सामने दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पर दो ऑप्शन क्या क्या है देखो, अपवर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन भी दे रखा है, दूसरा पूर्ण आंतरिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन भी दे रखा है, तीसरा विक्षेपण दे रखा है, चौथा विवर्तन दे रखा है। तो मैं यदि आपसे बात करूं, मैं यदि आपसे बात करूं बच्चों माइरेज, मैं यदि आपसे बात करूं माइरेज की, तो माइरेज में बच्चों दोनों ही घटनाएं होती हैं। पहली मैं यदि बात करूं तो पहली होती है इसमें अपवर्तन, कौन सी होती है? अपवर्तन होती है, यानी कि इसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन, इसको हम क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्शन बोलते हैं। और दूसरा होता है बच्चों इसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। क्या होता है? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। इसमें क्या होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो हालांकि ये क्वेश्चन जो है बच्चों यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा गलत भी मान सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो दो ऑप्शन है, तो वैसे तो कौन सा होना चाहिए बच्चों, ये और ये दोनों ही होने चाहिए।
यहाँ पर जो है बच्चों पांचवें में क्या होना चाहिए, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड। क्या होना चाहिए, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड जो है वो यहाँ पर ऑप्शन होना चाहिए, क्योंकि इसमें अपवर्तन और परावर्तन दोनों ही होते हैं। लेकिन यदि आपको एग्जाम में दोनों में से कोई एक ही मिले, ये एक्चुअली पिछले एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मैं इसीलिए बिल्कुल वैसा का वैसा क्वेश्चन उठाया हुआ है। तो यहाँ पर अपवर्तन और पूर्णांतरिक परावर्तन दोनों ही जो है किसमें होता है, वो होता है बच्चों माइरेज में। किसमें होता है, माइरेज में। क्लियर। फिर देखिए बच्चों नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which of the following difference between microphone and loud speaker. आपको बताना है कि माइक्रोफोन और लाउड स्पीकर में क्या फर्क है, और यहाँ पर आपको ऑप्शन से पता चल जाएगा। माइक्रोफोन में लाउड स्पीकर में निम्नलिखित में से कौन सा अंतर सही है। पहला ये कह रहा है कि ये दोनों ध्वनि ऊर्जा को विद्युत में बदलते हैं, this two convert sound energy into electrical energy. बच्चों इसका सेकंड ऑप्शन है कि ये दोनों विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलते हैं, this two converts electrical energy into sound energy. और थर्ड ऑप्शन दिया हुआ है कि माइक्रोफोन तो क्या करता है, ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, और लाउड स्पीकर जो है ये विद्युत ऊर्जा को ध्वनि में बदलता है। फिर चौथा ऑप्शन कह रहा है कि नन ऑफ दिस। तो आपको बताना है कि माइक्रोफोन और लाउड स्पीकर में क्या फर्क है। अच्छा, ये कह रहे हैं कि, अ, फर्स्ट सेकंड शिफ्ट का जो जोधपुर में सेंटर था वो एग्जाम कैंसिल हो गया, तो रीशेड्यूल कब होगा? आ, इसके बारे में अभी कोई न्यूज़ नहीं है, अभी कोई फाइनल न्यूज़ नहीं है, ठीक है। इसीलिए आप लोग जो हैं तैयारी करते रहे। वैसे भी रेगुलर जब तक हमारा सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक हमें कंटिन्यू तैयारी करनी होती है। क्लियर। तो देखिए यहाँ पर मैं यदि आपसे बात करूं तो माइक्रोफोन आपको पता है, यहाँ पर ये जो मेरे यहाँ पर ये जो माइक लगा हुआ है इसको माइक्रोफोन बोलते हैं। माइक्रोफोन क्या कर रहा है, यहाँ पर साउंड वेव्स को ले रहा है, यानी कि साउंड एनर्जी को ले रहा है और किसमें बदल रहा है, इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल रहा है। तो यदि मैं बच्चों माइक्रोफोन की बात करूं, मैं यदि माइक्रोफोन की बात करूं, माइक्रोफोन की मैं यदि बात करूं तो माइक्रोफोन जो है ये क्या करता है, माइक्रोफोन जो है बच्चों ये साउंड एनर्जी को किसमें बदलता है, साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलता है। क्लियर। और दूसरा हमें दे रखा है लाउड स्पीकर। लाउड स्पीकर का मतलब जैसे बड़े बड़े स्पीकर होते हैं, छोटे स्पीकर भी होते हैं जो आवाज देते हैं, किसके द्वारा, जो इलेक्ट्रिसिटी का यूज करते हैं और साउंड का प्रोडक्शन करते हैं। तो यदि मैं बच्चों लाउड स्पीकर की बात करूं, यदि मैं लाउड स्पीकर की बात करूं तो लाउड स्पीकर जो है, लाउड स्पीकर जो है बच्चों ये क्या करते हैं, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें बदलते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये बदलते हैं बच्चों साउंड एनर्जी में। किसमें बदलते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को ये साउंड एनर्जी में बदलते हैं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, हाँ हो गया रश्मि मंदाना, हो गया रश्मि मंदाना। तो देखा करो रोज दर्शन किया करो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं यदि आपसे बात करूं, मैं यदि आपसे बात करूं तो बच्चों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, जैसा कि बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड बच्चों। आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुसार संपूर्ण ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा सदैव होती है। बच्चों यहाँ पर कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, देन हमारे न्यूमेरिकल वाला पोर्शन भी आएगा जिसमें बहुत ही शानदार क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि according to the law of conservation of energy the total energy of the entire universe is always, पहला है कांस्टेंट रहेगी, सेकंड है बच्चों इनफाइनाइट, या फिर थर्ड है नेगेटिव, या फिर नन ऑफ दिस। तो क्या होगा आंसर फटाफट से बता दीजिए कि संपूर्ण ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा जो है वो अनंत होती है या नियत रहती है या नेगेटिव होती है या नन ऑफ दिस। तो आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल न्यूमेरिकल आएंगे, कुछ क्वेश्चंस थ्योरी बेस्ड है, देन हमारे न्यूमेरिकल्स आएंगे, बिल्कुल थोड़ा इंतजार कीजिए। How to find PI bond, तो ऐसा क्वेश्चन आ रहा है क्या अभिराज जी? ऐसा क्वेश्चन भी आ रहा होगा तो मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं, क्लियर ना? यस, आंसर्स आ चुके हैं बच्चों के, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिन्होंने भी यहाँ पर बच्चों फर्स्ट आंसर दिया है वो क्या है, करेक्ट आंसर है, क्योंकि ऊर्जा संरक्षण का यानी law of conservation of energy की हम बात करते हैं तो बच्चों टोटल एनर्जी जो है, टोटल एनर्जी जो है इसकी मैं बात करूं तो टोटल एनर्जी जो है बच्चों इसका वैल्यू क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, क्योंकि बच्चों अभी हमने देखा था कि एनर्जी जो है वो एक रूप से दूसरे रूप में बदलती है, जैसे कि साउंड एनर्जी इलेक्ट्रिकल में बदलती है, इलेक्ट्रिकल साउंड में बदलती है, इसी तरीके से सोलर एनर्जी केमिकल में बदलती है, इसी तरीके से सोलर एनर्जी इलेक्ट्रिकल में बदलती है। तो एनर्जी जो है बच्चों वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है, इस, ये कभी भी नष्ट और इसको हम प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, ऊर्जा संरक्षण का नियम बोलते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों फर्स्ट। क्या हो जाएगा, फर्स्ट जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए बच्चों नेक्स्ट, ये जो बच्चे बी और ये बाकी ऑप्शंस दे रहे हैं ना, यहाँ पर बी मतलब जैसे अनंत भी किसी ने आंसर दिया, अनंत नहीं है बेटा, यहाँ पर कांस्टेंट होगी, वैल्यू क्या होगी, कांस्टेंट होगी, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि joule calorie erg is the unit of which of the following physical quantity. आपको बताना है कि जूल कैलोरी अर्ग आदि निम्न में से किस भौतिक राशि का मात्रक है। पहला आपको दिया है बच्चों बल का मात्रक है, सेकंड है संवेग का यानी कि मोमेंटम का, थर्ड है ऊर्जा यानी कि एनर्जी का, चौथा है बच्चों बल आघूर्ण यानी टॉर्क का। तो आपको बताना है कि जूल कैलोरी अर्ग सबके सब जो है ये किस फिजिकल क्वांटिटी के मात्रक हैं, किस फिजिकल क्वांटिटी के यूनिट हैं, फटाफट बता दो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। मेरे से मिलना चाहते हो तो एक बार सेलेक्ट हो जाओ, फिर हम बिल्कुल जरूर मिलेंगे। यस, आंसर आ रहा है बच्चों के थर्ड, क्या बात है, ज्यादातर के करेक्ट आंसर आ रहे हैं बच्चों। मैं यदि आपसे बात करूं जूल, मैं यदि आपसे बात करूं जूल, या फिर मैं आपसे बात करूं बच्चों कैलोरी, यदि मैं बात करूं कैलोरी, यदि मैं बात करूं बच्चों अर्ग, यदि मैं बात करूं अर्ग, तो ये सारे के सारे जो है ये किसके मात्रक है बच्चों, ये सारे के सारे जो है ऊर्जा के मात्रक है। किसके मात्रक है, एनर्जी के यूनिट है। और यदि हमें यहाँ पर ऑप्शंस के अंदर एनर्जी नहीं दे रखा है तब हमें क्या लगाना है, यहाँ पर हमें लगाना है बच्चों, यहाँ पर कार्य लगाना है। क्या लगाना है, कार्य लगाना है। वर्क के भी क्या होंगे, सेम यूनिट होंगे, क्योंकि कार्य जो है ये ऊर्जा के बराबर होती है। हमने एक ऐसा न्यूमेरिकल भी किया था जिसमें हमने ऊर्जा में परिवर्तन जो है वो किसके इक्वल होता है, वर्क डन के इक्वल होता है। तो हमें ये भी पता रखना है कि ऊर्जा के जो यूनिट होंगे वही किसके यूनिट होंगे बच्चों, वर्क के यूनिट होंगे, ठीक है। और यहाँ पर यदि आपसे स्पेशल ये पूछे कि बच्चों उष्मा के लिए हम, अ, खाद्य पदार्थों से जो हमें जो बच्चों एनर्जी मिलती है, उसके लिए हम स्पेशली किसका यूज करते हैं, तो उसके लिए हम स्पेशली किसका यूज करते हैं बच्चों, हम कैलोरी का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, कैलोरी का यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्ड। और आपको पता है कि एक जूल जो है, एक जूल का मान जो है वो दस की घात सात अर्ग के बराबर होता है, ठीक है। तो ये रिलेशनशिप भी आपको याद रखना है, करेक्ट। तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड। कौन सा हो जाएगा, थर्ड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
मैं स्टार्ट करता हूँ मेरा यार।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है बच्चों की the work done in the motion of the planets around the sun is. आपको बताना है कि सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति में किया गया कार्य क्या होगा। तो आपको पता है कि सोलर फैमिली है और सोलर फैमिली में सेंटर में क्या होता है, सन होता है, उसके चारों तरफ प्लैनेट्स होते हैं, होते कि नहीं होते हैं। केमिस्ट्री के न्यूमेरिकल्स तो पूछे ही नहीं जा रहे बेटा, केवल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और वैसे भी मैं आपको बता दूं कि केमिस्ट्री में आ, ऐसा कोई है ना बहुत ज्यादा टिपिकल ऐसा कोई चैप्टर है ही नहीं कि जिसमें न्यूमेरिकल आए, क्योंकि वो तो इलेवन ट्वेल्थ का लेवल है ना। जैसे काइनेटिक्स की हम बात करते हैं तो या थर्मोडायनेमिक थर्मोडायनेमिक्स की हम बात करें तो उसमें न्यूमेरिकल आते हैं। आपके तो नॉर्मली ये दे रखा है एटम एंड मॉलिक्यूल, इसके अलावा आपके पीरियोडिक टेबल दे रखी है, इसके अलावा आपकी केमिकल रिएक्शंस और इक्वेशन दे रखी है, अम्ल क्षार लवण दे रखा है, धातु अधातु दे रखा है। इसमें न्यूमेरिकल कहाँ से आएंगे, इसमें न्यूमेरिकल आएंगे नहीं ना बेटा। हाँ, फिर देखिए, फिर देखिए यहाँ पर मैं भी आपसे बात करूं तो ये कह रहा है कि ये सन है, ये सन है बच्चों, इस सन के चारों तरफ आपको पता है ग्रह क्या करते हैं, गति करते हैं। ग्रह जो ये क्या करते हैं, गति करते रहते हैं। तो हमारा वर्क डन क्या होता है बच्चों, वर्क डन जो है ये होता है एफ एस कोस थीटा। क्या होता है, एफ एस कोस थीटा। यानी कि जब हम किसी वस्तु पर बच्चों बल लगाते हैं, जब हम किसी वस्तु पर फोर्स लगाते हैं तो क्या होगा, ये क्या होगी, डिस्प्लेस होगी, यानी कि ये विस्थापित होगी। तो यहाँ पर बल और विस्थापन के बीच में जो थीटा होता है इसका क्या होता है, ये कोस थीटा होता है। तो यहाँ पर मैं यदि आपसे बात करूँ तो जैसे यहाँ पर कोई प्लेनेट जो है ये क्या कर रहा है, इस तरीके से मूवमेंट कर रहा है और इस पर क्या लगेगा बच्चों, एक फोर्स लगेगा जो क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा, और यहाँ पर इसका क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट होगा। तो दोनों के बीच जो एंगल होगा, थीटा जो होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री होगा। तो यहाँ पर कोस 90 की जब हम वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पर 90 की वैल्यू होती है बच्चों जीरो, इसलिए हमारा वर्क डन जो है वो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और वैसे भी आपको ये बात पता रखनी है कि वृत्ताकार पथ पर किसी पिंड द्वारा किया गया कार्य सदैव शून्य होता है। क्लियर। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ आप लोगों के लिए,
इसमें सब वही
वृत्ताकार पथ पर, वृत्ताकार पथ पर, पथ पर गति कर रहे पिंड द्वारा, पिंड द्वारा, पिंड द्वारा किया गया कार्य, किया गया कार्य सदैव जीरो होता है, शून्य होता है।
लास्ट में
ये बात याद रख लेनी है हमको, ठीक है। देखो वर्क डन जीरो कब कब हो सकता है, आपको पता है कि यदि फोर्स जीरो है यानी कि कोई फोर्स ही नहीं लग रहा है तो वर्क डन जीरो होगा। फोर्स लगाने पर भी यदि डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है तब भी वर्क डन जीरो होगा, और फोर्स भी लग रहा है, वस्तु विस्थापित भी हो रही है, लेकिन उनके बीच में एंगल यदि 90 डिग्री है तब भी बच्चों वर्क डन जो है वो क्या होगा, जीरो होगा। क्लियर। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड। क्या हो जाएगा, थर्ड।
पार्ट पार्ट
फिर देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है बच्चों हमारा क्वेश्चन कि which type of energy in hammer due to its weight. आपको बताना है कि हथौड़े में उसके भार के कारण कौन सी ऊर्जा होती है। First is kinetic energy, second is gravitational energy बच्चों, थर्ड है पोटेंशियल एनर्जी, फोर्थ है नन ऑफ दिस। तो आपको बताना है कि कोई हैमर है, क्या है, कोई हैमर है बच्चों? यार प्रीति मैम की क्लास का मुझे कोई आइडिया नहीं है एक्चुअली, ठीक है, सॉरी। तो देखिए यहाँ पर मैं यदि बात करूँगी बच्चों, मैं यदि बात करूँ तो ये कोई हैमर है, इसी तरीके का हैमर होता है, ठीक है। इसका कुछ न कुछ क्या होगा बच्चों, वेट होगा, वेट होगा। वेट का मतलब क्या है, इसका जो भी द्रव्यमान होगा, द्रव्यमान होगा इंटू क्या होगा, जी होगा। अब आपको पता है कि इसके भार के कारण कोई भी वस्तु जो है, भार का मतलब क्या है, उसकी एक पोजीशन है, उसकी एक स्थिति है बच्चों। तो इसके कारण कौन सी एनर्जी होगी, पोटेंशियल एनर्जी होगी। कौन सी होगी, पोटेंशियल एनर्जी होगी। क्लियर। अच्छा प्रीति मैम को ऐप पर, आ, लाइव आने के लिए बोलना है, ठीक है, मैं आपकी बात पहुंचा दूँगी। ओके बच्चों, तो देखिए यहाँ पर इसमें कौन सी होगी बच्चों, इसकी पोजीशन के कारण यहाँ पर ये ऐसा नहीं कह रहा है कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण कौन सी ऊर्जा होगी। यदि बच्चों यहाँ पर पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से एनर्जी होती तब हम कौन सा आंसर लगाते, ग्रेविटेशनल एनर्जी लगाते। लेकिन ये कह रहा है कि इसके वेट के कारण कौन सी एनर्जी होगी, तो यहाँ पर कौन सी एनर्जी होगी बच्चों, यहाँ पर एनर्जी हो जाएगी हमारी पोटेंशियल एनर्जी। कौन सी हो जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आपको पता है कि जब हम किसी पिंड को बच्चों किसी ऊंचाई पर ले जाते हैं, एच ऊंचाई पर, तो हमारी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी होती है, वो होती है बच्चों एम जी एच। क्या होती है, एम जी एच, द्रव्यमान इंटू गुरुत्वीय त्वरण इंटू क्या हो जाएगी, ऊंचाई। क्या हो जाएगी, ऊंचाई हो जाएगी। क्लियर। हाँ, पेपर बहुत हार्ड है बच्चे, बहुत हार्ड है, तो बहुत हार्ड तरीके से तैयारी भी करनी है। क्लियर ना। तो देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए, फिर देखिए बच्चों, हाँ बेटा यही काम है ना, रोज यही काम है मेरा। क्वेश्चन है pascal is the SI unit of which of the following physical quantity. आपको बताना है कि पास्कल निम्न में से किस भौतिक राशि का एसआई मात्रक है। पहला ऑप्शन है बच्चों दाब, प्रेशर, सेकंड है वेग, वेलोसिटी, तीसरा है बच्चों शक्ति जिसको पावर बोलते हैं, चौथा है एक्सेलरेशन। आपको बताना है कि पास्कल जो है वो किसका एसआई यूनिट है। आपको बताना है कि पास्कल जो है बच्चों ये किसका एसआई यूनिट है, फटाफट से बता दो। क्या बात है, नरेश कुमार कह रहे हैं 88 राइट है 100 में से, वेरी गुड। अच्छा 88, अ, 100 में से 88 राइट हैं, रॉन्ग भी तो होंगे, इसका मतलब रॉन्ग तो कम ही होंगे आप लोगों के। हाँ बहुत बढ़िया नरेश कुमार, बहुत बढ़िया। फिर देखिए यस, बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं बच्चों के, बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं यदि आपसे बात करूँ तो आपको पता है कि पास्कल जो है बच्चों ये किसका मात्रक है, दाब का मात्रक है। और दाब क्या होता है, प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया होता है। तो इसका मात्रक क्या भी हो सकता है, फोर्स का क्या होता है? न्यूटन होता है। फोर्स का क्या होता है? न्यूटन होता है। अपॉन एरिया का क्या होता है? मीटर स्क्वायर होता है। क्या होता है? मीटर स्क्वायर होता है। तो दाब का मात्रक एक तो पास्कल होता है, इसके अलावा क्या होता है? न्यूटन इंटू मीटर होता है, या फिर हम इसको क्या, क्या कह सकते हैं बच्चों? आपको पता है वायुमंडलीय दाब, क्या बोलते हैं? वायुमंडलीय दाब, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मान क्या हो जाएगा बच्चों? एटमॉस्फेयर प्रेशर। क्या हो जाएगा? एटीएम, एटमॉस्फेयर प्रेशर जो है वो भी इसका क्या हो जाएगा? यूनिट हो जाएगा। क्लियर। यहाँ पर फिर वेलोसिटी की मैं बात करूँ तो आपको पता है वेलोसिटी जो है ये क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है। तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड। क्या हो जाएगा? मीटर पर सेकंड हो जाएगा। मैं यदि बात करूं बच्चों पावर की, तो पावर इज इक्वल टू क्या होता है? क्या होता है बच्चों? यहाँ पर W अपॉन टी, यानी कि वर्क डन एंड अपॉन क्या होता है? टाइम होता है। तो वर्क डन का क्या होता है बच्चों? जूल होता है। वर्क डन का क्या होता है? जूल होता है। टाइम का क्या होता है बच्चों? सेकंड होता है। तो यहाँ पर हमारा हमारा जो पावर है बच्चों उसका यूनिट क्या हो जाएगा? जूल अपॉन सेकंड। क्या हो जाएगा? हाँ, thank you so much, thank you so much, ठीक है। जूल अपॉन सेकंड होता है बच्चों, या इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं वाट। इसी को हम क्या बोलते हैं? वाट। इसके अलावा आपको पता है हॉर्स पावर भी जो है वो शक्ति का मात्रक होता है, और एक हॉर्स पावर जो है वो सात सौ छियालीस वॉट के बराबर होता है। क्लियर। तो यहाँ पर ये इसका मात्रक है। एक्सीलरेशन की मैं यदि बात करूँ तो बच्चों एक्सीलरेशन जो है वो क्या होता है? वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है। तो वेलोसिटी का क्या है? Metre upon second, upon time का सेकंड हो जाएगा। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी बच्चों? मीटर अपॉन सेकंड का स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर। तो यहाँ पर पेपर है आप लोगों का, तो अभिषेक कुमार जी कह रहे हैं कि मेरा कल पेपर है। बच्चों जिसका भी कल पेपर है प्लीज मेरी कल का और परसों का न्यूमेरिकल वाला जो वीडियो है एक बार उसको जरूर देख के जाना, और आज वाली वीडियो, ठीक है, ये आप पोर्शन एक बार जरूर देख के जाना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आप लोगों को। कल परसों वाली वीडियो आप जरूर देखना एक बार, क्योंकि उसमें मैंने सारे टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस करवा रखे हैं, और एक हमारा ग्रेविटेशन वाला जो टॉपिक है उसके क्वेश्चंस आज की हमारी क्लास में आने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, अब देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों फर्स्ट कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर अच्छा क्वेश्चन है बच्चों कि if a person of 100 KG goes up to a height of 10 metres in 20 seconds then how many watts will be used by the person. आपको क्या दिया हुआ है? आपको दिया है कि एक 100 किलो का व्यक्ति 20 सेकंड में 10 मीटर ऊंचाई तक जाता है, तो व्यक्ति द्वारा उपयोग में ली गई शक्ति कितने वोट होगी। बच्चों इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों से होना चाहिए। यहाँ पर आप शक्ति का फॉर्मूला लगाओ, देन अपने आप जो है क्वेश्चन का आंसर आप लोगों तक आ जाएगा। हाँ, ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडिला है, बिल्कुल सही है। यस नरेश कुमार जी आपको भी थैंक यू सो मच, क्योंकि आपने रेगुलर क्लासेस अटेंड की हैं, ठीक है। यस, अरे आंसर नहीं आया, यस यस, अब बच्चों का आंसर आया है 500 आंसर आ रहा है। देखो यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पर आपको मास दिया हुआ है बच्चों 100 केजी मास दिया हुआ है 100 केजी, आपको टाइम दिया हुआ है 20 सेकंड, टाइम दिया हुआ है 20 सेकंड। बच्चों यहाँ पर आपको हाइट दे रखी है 10 मीटर, कितनी दे रखी है? 10 मीटर आपको हाइट दे रखी है। आपको यहाँ पर क्या पूछा है, यहाँ पर एक सौ किलो का व्यक्ति जो है बीस सेकंड में दस मीटर की ऊंचाई पर चढ़ जाता है और मैंने आपको बताया जब भी चढ़ता है तो बच्चों यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी होगी, क्या होगी, एमजीएच होगी। और एनर्जी जो है वो किसके इक्वल है, एनर्जी जो है बच्चों ये वर्क डन के इक्वल है, ठीक है। एनर्जी जो है ये किसके इक्वल है बच्चों, वर्क डन के इक्वल है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जहां पर यदि हमारे कोई वर्क यूज में आ रहा होगा वहां पर हम क्या रख सकते हैं, वहां पर हम पोटेंशियल एनर्जी का हम फॉर्मूला भी रख सकते हैं। क्लियर? यस, बहुत सारे बच्चों के आंसर आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर P is equal to क्या होता है, W upon T। W जो है हम P रख सकते हैं, तो बच्चों M G H, M G H upon क्या हो जाएगा, T हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर M हमको दे रखा है, M कितना है बच्चों 100 kg है, इंटू G का मान हम 10 रख देते हैं, इंटू H कितना दे रखा है, H हमें दे रखा है 10 मीटर और टाइम हमें दे रखा है बच्चों 20 सेकंड। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा बच्चों 500 वोल्ट। आंसर क्या आ जाएगा आपका 500 वोल्ट जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट। कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए बच्चों next question, electric energy transferred in an electric motor into, आपको बताना है कि विद्युत मोटर जो होती है, इलेक्ट्रिक मोटर जो होती है उसमें विद्युत ऊर्जा जो है वो किस एनर्जी में कन्वर्ट होती है, ठीक है। तो फटाफट से कमेंट करके आंसर बता दो, फटाफट से कमेंट करके आंसर बता दो बच्चों। ज्योति, ज्योति फ्लक्स क्या होता है बेटा, ज्योति फ्लक्स क्या होता है? यस, क्या आंसर आ रहे हैं बच्चों के? सेकंड, सेकंड का मतलब क्या है, यांत्रिक ऊर्जा में। बहुत बढ़िया। यहाँ पर मैं यदि इलेक्ट्रिक मोटर की बात करूं, मैं यदि बात करूं इलेक्ट्रिक मोटर की, इलेक्ट्रिक मोटर की मैं यदि बात करूं तो बच्चों इलेक्ट्रिक मोटर जो है ये क्या करती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें बदलती है बच्चों, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यानी कि पानी, इलेक्ट्रिसिटी का यूज करके क्या करती है, पानी को बाहर निकालती है। इसका मतलब ये क्या, कौन सी एनर्जी होती है, मैकेनिकल एनर्जी होती है। कौन सी होती है, मैकेनिकल एनर्जी होती है। क्लियर? तो इलेक्ट्रिकल को किसमें चेंज करता है, मैकेनिकल में चेंज करता है, ठीक है, मैकेनिकल में चेंज करता है। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड। कौन सा हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाँ ये बिल्कुल सही है, चुंबकीय फ्लक्स होता है यार बेटा, मतलब इसका मात्रक जो है ना वो टेस्ला होता है। क्या होता है, टेस्ला या फिर गाउस इसका मात्रक होता है। क्लियर ना? फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि the correct statement for press, geyser and electric rod is. आपको बताना है कि प्रेस, गीजर तथा इलेक्ट्रिक रोड के लिए सही कथन कौन सा है कि ये कौन सी एनर्जी को किस एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। क्लियर? पहला ऑप्शन है विद्युत से ऊष्मा ऊर्जा यानी कि electrical energy into heat energy. Second है ऊष्मा ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा यानी कि heat energy to electrical energy. Third है विद्युत ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा यानी कि electrical energy to sound energy. बच्चों चौथा है प्रकाश ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा यानी कि light energy into electrical energy. आपको बताना है कि प्रेस, गीजर, इलेक्ट्रिक रोड ये किस ऊर्जा को किसमें बदलते हैं, फटाफट से बता दो बच्चों। मैं यदि आपसे बात करूं प्रेस, प्रेस या फिर मैं आपसे बात करूं गीजर, यदि मैं आपसे बात करूं गीजर या फिर मैं आपसे बात करूं इलेक्ट्रिक रोड, तो बहुत ही कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाना है हमको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर ये क्या करती हैं, क्या प्रेस का आप जो है बच्चों स्विच जो है लाइट के वहां पर प्लग में नहीं लगाओगे तो वो चालू हो जाएगी कि अपने आप ही जैसे जहां से पड़ी है उसको लगाने लग जाओगे तो क्या प्रेस हो जाएगी, क्या नहीं होगी? इसका मतलब क्या है, ये इलेक्ट्रिक एनर्जी का यूज करते हैं, तो यानी कि पहले इसमें किसका यूज होता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी का यूज होता है। फिर आपको पता है कि देखो गीजर हो, प्रेस क्या करता है, गर्म होता है, और फिर गीजर जो है पानी को गर्म करता है बच्चों। इलेक्ट्रिक रोड जो है ये भी क्या करता है, पानी को गर्म करता है। और जहां पर भी गर्म वस्तु आ जाए बच्चों वहां पर एनर्जी होती है हीट एनर्जी। कौन सी होती है, हीट एनर्जी होती है। तो ये सारे के सारे जो इक्विपमेंट्स है बच्चों, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी को किसमें बदलते हैं, ये हीट एनर्जी में बदलते हैं। किसमें बदलते हैं, हीट एनर्जी में बदलते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा विद्युत से उष्मा। वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर आ रहे हैं आप लोगों के। फिर देखिए next question, what is the most important source of energy in the atmosphere. आपको बताना है कि जीवन में वायुमंडल, जीवन में या वायुमंडल में ऊर्जा का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा होगा। ऐसा कौन सा सोर्स है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यदि वो नहीं होगा तो हमारा पर्यावरण में बहुत सारी गतिविधियां जो वो नहीं होगी। तो फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो, समझ में आ गया? क्या समझ में आया, क्या समझ में आया? समझाया तो है नहीं कुछ भी, क्या समझ में आया बेटा? और बच्चों एक बार क्लास को लाइक कर दो सब लोग। क्लास पसंद आ रही है तो क्लास को लाइक करना बनता है ना, इतने बच्चे लाइव आ रहे हो, लाइक इतने कम कैसे हैं? फटाफट से क्लास को लाइक करो, अपने फ्रेंड्स को शेयर करो, ठीक है, और आंसर भी दो साथ साथ में। यस, आंसर आ रहे हैं थर्ड, थर्ड, वेरी गुड बच्चों। यदि हम बात करते हैं तो सनलाइट या सोलर एनर्जी जो है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सन से जो है हमारे प्लांट्स जो है, हमारे प्लांट जो है बच्चों ये क्या करते हैं, प्लांट जो है ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। प्लांट क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। प्लांट क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करते हैं बच्चों। ये प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है, ये प्लांट फोटोसिंथेसिस करेगा, यानी कि ये क्या कहलाएगा, ये प्रोड्यूसर कहलाता है। प्लांट जो है ये फोटोसिंथेसिस के द्वारा भोजन बनाता है बच्चों, इसीलिए ये क्या कहलाता है, प्रोड्यूसर कहलाता है। क्या कहलाता है, उत्पादक कहलाता है, प्रोड्यूसर कहलाता है। या इसको हम क्या बोलते हैं बच्चों, इस, इसको हम ट्रांसड्यूसर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ट्रांसड्यूसर भी बोलते हैं। ट्रांसड्यूसर का मतलब होता है कि ये सोलर एनर्जी का बच्चों क्या करते हैं, सोलर एनर्जी का यूज करते हैं, सोलर एनर्जी का यूज करते हैं और इसको किसमें बदलते हैं, ये इसको केमिकल एनर्जी में बदलते हैं। किसमें बदलते हैं बच्चों, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। इसीलिए हम इस फोटोसिंथेसिस वाले रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं बच्चों, इसको फोटोकेमिकल रिएक्शन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फोटोकेमिकल रिएक्शन भी बोलते हैं। अब ये पादप भोजन बनाएंगे तो शाकाहारी जो है बच्चों, हर्बीवोर जो है ये अपना भोजन प्राप्त करेंगे, हर्बीवोर जो है ये अपना भोजन प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर बच्चों, यहाँ पर जो है आपको पता है कि हमारा जो इंपॉर्टेंट बच्चों यहाँ पर जो सोर्स है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा सोलर एनर्जी। कौन सा हो जाएगा, सोलर एनर्जी। क्लियर।
तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा थर्ड हो जाएगा। फिर देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि who invented the law of motion, गति के नियम की खोज किसने की थी? ऑप्शन फर्स्ट है फ्रेडरिक ने की थी, ऑप्शन सेकंड है न्यूटन ने की थी, ऑप्शन थर्ड है एडिसन, एडिसन ने की थी, या फिर ऑप्शन फोर्थ है बच्चों अलेक्जेंडर ने की थी। फटाफट से बता दो कि ये गति के नियम खोजे किसने थे, आप सब लोग जानते हो इसको, ठीक है। और आपको गुस्सा भी आएगा, आपको गुस्सा भी आएगा इस पर, है ना, क्योंकि हमको इतने नियम पढ़ने पड़ते हैं, है ना, सारे के सारे, तो इसलिए आपको गुस्सा भी आता है। फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो। यस, आंसर आ रखा है सेकंड, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आप सबको पता है कि गति के नियम जो है ये किसने खोजे थे, ये इस पागल न्यूटन ने खोजे थे, ठीक है। इसको बहुत गालियां पड़ती है हमेशा ही। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, क्वेश्चन है कि साउंड वेव्स। अब देखो बच्चों, हमें ऐसा नहीं कि फिजिक्स से न्यूमेरिकल आ रहे हैं लाइट से तो हम सब कुछ वही पढ़ के चले जाए। हो सकता है कि कल परसों के एग्जाम के में पैटर्न थोड़ा बदल जाए क्वेश्चन का, ठीक है। तो हमें दोनों तरीके से प्रिपेयर रहना है, हमें न्यूमेरिकल के हिसाब से भी प्रिपेयर रहना है। हमारे पिछली जो दो दिन की और आज की क्लास जो है ये न्यूमेरिकल के हिसाब से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें सारे टॉपिक्स के न्यूमेरिकल आ जाएंगे, आप लोगों के क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा थ्योरेटिकल बेस तो वैसे भी आप लोगों को आ ही जाएंगे, आप लोगों ने पढ़ ही रखा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर, हाँ बिल्कुल यहाँ पर सही कह रहे हैं, गति के तीन नियम है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कह रहे हैं साउंड वेव्स हैं, पहला कह रहे हैं कि निर्वात में चल सकती है, कैन मूव इन वैक्यूम, यानी कि, अ, वैक्यूम में चल सकती है। ऑप्शन सेकंड है बच्चों केवल ठोस माध्यम में चल सकती है, can move only in solid medium. Third है कि केवल गैस माध्यम में चल सकती है, can move only in gas medium. Option four है कि ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती हैं, ठोस तथा गैस दोनों माध्यम में चल सकती हैं। फटाफट बता दो, यस आंसर आ रहे हैं बच्चों। मैं यदि आपसे बात करूं साउंड वेव्स की, मैं यदि आपसे बात करूं साउंड वेव्स की, तो हमें एक्चुअली फंडा पता होना चाहिए, सही बात है कि नहीं है। फंडा यदि क्लियर है तो फिर हमें कोई सा भी क्वेश्चन क्यों ना पूछ ले, हम लोग कर सकते हैं। तो साउंड वेव जो है बच्चों ये क्या है, यांत्रिक तरंगे हैं। क्या है, यांत्रिक तरंगे हैं। और यांत्रिक तरंगों का वर्गीकरण किस आधार पर कर रखा है, ये क्या है बच्चों, मैकेनिकल वेव्स हैं। क्या है ये, मैकेनिकल वेव्स हैं, मैकेनिकल वेव्स हैं। और बच्चों ये यांत्रिक तरंगे जो है, यांत्रिक तरंगे जो है ये ओनली कहाँ पर चलती है, ओनली बच्चों ये चलती है माध्यम में। कहाँ पर चलती है, माध्यम में चलती है, ठीक बात है। केवल ये माध्यम में ही गति करती है, ओनली ये माध्यम में गति करती है। तो माध्यम में इसकी सबसे ज्यादा वेलोसिटी जो है बच्चों किसमें होती है, सॉलिड में होती है, ठोस में होती है। और फिर मैं बात करूँ तो किसमें होती है बच्चों, लिक्विड में होती है। और सबसे कम किसमें होती है, गैस में होती है। किसमें होती है, गैस में होती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि निर्वात में तो नहीं चल सकती है, केवल ठोस में नहीं, केवल गैस में नहीं, यहाँ पर ठोस तथा गैस दोनों में चल सकती है। इसके साथ में यदि बच्चों द्रव भी जोड़ रखा होता, लिक्विड भी जोड़ रखा होता, तब भी हमारा क्या होता, करेक्ट आंसर होता। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, फोर्थ जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि earthing is used in electrical appliances, विद्युत उपकरण में अर्थ का उपयोग किसके लिए होता है? पहला है खर्च को कम करने के लिए, टू रिड्यूस एक्सपेंडिचर। सेकंड है क्योंकि उपकरण थ्री फ़ेज़ में कार्य करते हैं, as appliances work in three phase. Option third है सुरक्षा के लिए, फॉर सेफ्टी। ऑप्शन फोर है फ्यूज के रूप में, in the form of fuse. फटाफट से बता दो, ये क्वेश्चन मैंने आपको हजार बार करवाया है, एक हजार एक भी बार ये क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। हाँ, सबके सब यदि क्लास पसंद आ रही तो लाइक करो एक बार, है ना, एक बार लाइक कर दो क्लास को सब लोग। क्या जाता है लाइक करने में, यदि क्लास पसंद आ रही तो लाइक करना बनता है, ठीक है। हाँ अच्छा, एग्जाम में आशीर्वाद दीजिए बच्चों, हमारा आशीर्वाद आप लोगों के साथ में है। यदि आपका पेपर अच्छा होता है, आ, हमारे पढ़ाई में से क्वेश्चंस आते हैं और आप आ, आते हैं वो तो अच्छी बात है, आएंगे ही आएंगे वो तो, लेकिन आपसे सॉल्व हो रहे हैं ये सबसे बड़ी बात होती है कि हमसे आप लोगों ने पढ़ा, हम पे आप लोगों ने भरोसे किया और आप क्वेश्चन कर पा रहे हैं, ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। यस, आंसर आ रखा है सी, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आप सबको पता है कि हम अर्थिंग क्या करते हैं, सुरक्षा के लिए यूज करते हैं ताकि सारी की सारी धारा जो है ये धरती में चली जाए, ठीक है, और हम सेफ रह सके। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्ड, क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन की in the telephone receiver, telephone अभिग्राही में आपको बताना है कि टेलीफोन रिसीवर, आपके पास फोन आता है ना टेलीफोन रिसीवर, वो उसमें कौन सी ऊर्जा किसमें कन्वर्ट होती है, ठीक है। पहला है विद्युत ऊर्जा ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तन, यानी कि electrical energy converts into sound energy. Option second है ध्वनि ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है, sound energy converts into electric energy. Option third है विद्युत ऊर्जा चुंबकीय ऊर्जा में परिवर्तित होती है, electric energy converts into magnetic energy. Option four है बच्चों कोई ऊर्जा परिवर्तन नहीं होता है, यानी कि there is no conversion of energy. फटाफट से बता दो कि टेलीफोन रिसीवर जो है वहां पर कौन सी एनर्जी किस एनर्जी में कन्वर्ट होती है, फटाफट से बता दो, फटाफट से बता दो बच्चों करेक्ट आंसर क्या होगा। यस वेरी गुड बच्चों, मैं यदि आपसे बात करूं टेलीफोन रिसीवर की, मैं यदि आपसे बात करूं बच्चों टेलीफोन रिसीवर की, मैं यदि आपसे बात करूं बच्चों टेलीफोन रिसीवर की, तो हमारे पास फोन आता है, हमें आवाज सुनाई देती है, हेलो, आगे तो आपको पता ही है हम क्या ही बोलते हैं, ठीक है। तो आपको पता है आवाज आती है, मतलब बाद वाली एनर्जी जो होगी बच्चों ये कौन सी एनर्जी होगी, साउंड एनर्जी होगी। कौन सी होगी, हमें सुनाई देता है, इसका मतलब कौन सी होगी, साउंड एनर्जी होगी। और ये यदि आपको पता है तब भी आप आंसर कर सकते हैं क्योंकि एक ही ऑप्शन है। और आपको पता है कि हमारे जो टेलीफोन होते हैं उसके वायर जो है इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट रहते हैं, इसका मतलब इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होती है, साउंड एनर्जी में कन्वर्ट होती है। क्लियर। तो यहाँ पर हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वो बच्चों किसमें कन्वर्ट होती है, वो कन्वर्ट होती है साउंड एनर्जी में। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट। अरे बच्चों सेकंड नहीं होगा, सुपरवाइजर की भर्ती बहुत जल्द आ जाएगी बच्चों, यहाँ पर आपको तैयारी करनी है बस। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वेट नहीं करना है, वैकेंसी कब आएगी, एग्जाम डेट कब आएगी। आप लोगों को अपनी तैयारी को बिल्कुल इतनी हंड्रेड परसेंट कर देनी है कि आज कल भी एग्जाम करवा ले तो आप उसमें सेलेक्टेड हो, ठीक है।
तो हर दिन आप इस तरीके से पढ़ो कि कल आपका एग्जाम होने वाला है। तो ऐसी तैयारी जब आप करेंगे तो बच्चों आप एक अलग ही लेवल पर होंगे, ठीक है, आपकी सिलेक्शन की श्योरिटी होगी। तो वैकेंसी कब आएगी कब नहीं आएगी आपको पता है, हर वैकेंसी एक दो साल में, दो तीन साल में आती रहती है। तो यदि कोई वैकेंसी पिछले एक साल दो साल पहले हुई है तो इसका मतलब वापस से वैकेंसी आने वाली है, क्लियर। तो बिल्कुल तैयारी करती रहनी है आप लोगों को। अब देखिए यहाँ पर हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों फर्स्ट, कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि which is the strongest acid, निम्न में से कौन सा सबसे प्रबल अम्ल है। पहला है, पहला है H C L O four, दूसरा है H C L O three, third है H C L O two, चौथा है एच एफ। फटाफट से बता दो यहाँ पर स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है। <laughs> प्रिंस मौर्य कह रहे हैं कि चपरासी की कब आएगी, चपरासी बनना है क्या? हाँ चपरासी बनना है तो फिर क्लास कहाँ ले रहे हो? हाँ क्लास लेने की क्या जरूरत पड़ गई बेटा? यस आंसर आ रखा है बच्चों का सेकंड। अरे नहीं यार बच्चे सेकंड नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर जो है वो फर्स्ट होगा। ये क्या है बच्चों, इसका नाम है परक्लोरिक अम्ल। क्या है? परक्लोरिक अम्ल है। क्या है बच्चों? परक्लोरिक अम्ल है। परक्लोरिक अम्ल जो है ये क्या है बच्चों, स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड है। यहाँ पर आपको पूछे कि यहाँ पर क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, यहाँ पर यदि पूछे कि बच्चों क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, तो यहाँ पर हमें निकालना है। तो बच्चों यहाँ पर हाइड्रोजन का कितना होता है, प्लस वन होता है, जिसका निकालना होता है हम एक्स रखते हैं। ऑक्सीजन का आपको पता है कि कितना होता है, माइनस टू होता है, चार है तो कितना हो जाएगा माइनस आठ is equal to zero, X is equal to कितना हो जाएगा eight minus one is equal to plus seven. तो यहाँ पर बच्चों क्लोरीन जो है ये किस कंडीशन में है, प्लस सेवन कंडीशन में है, क्लियर। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, कौन सा हो जाएगा फर्स्ट। फिर देखिए, हाँ चपरासी में भी पेपर होता है तो वो तो वैसे आप क्लियर कर लोगे ना, इतना दिमाग तो आप लोगों में होगा ही, इतना दिमाग तो आप लोगों में होगा ही। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि consider the following statements regarding differences between liquefied petroleum gas LPG and compressed natural gas CNG and select incorrect statement. आपको बच्चों यहाँ पर गलत कथन का जो है चयन करना है। द्रवित पेट्रोलियम गैस और संघनित प्राकृतिक गैस के अंतर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर गलत कथन का चयन कीजिए। पहला कह रहा है कि संघनित प्राकृतिक गैस मुख्यतः मीथेन होती है, यानी कि सीएनजी में मुख्यतः मीथेन होती है, जबकि द्रवित पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। तो बच्चों आप लोगों को पता है सीएनजी का मुख्य घटक क्या होता है, आपको पता है सीएनजी का मुख्य घटक क्या होता है, मीथेन होती है कि नहीं होती है। एलपीजी की मैं बात करूं तो बच्चों एलपीजी में क्या होती है, एलपीजी में होता है प्रोपेन एंड ब्यूटेन, प्रोपेन और क्या होता है बच्चों, ब्यूटेन होता है, क्लियर, प्रोपेन एंड ब्यूटेन होता है। तो ये तो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है, ये आंसर नहीं होगा। फिर कह रहे हैं कि CNG has higher energy content than LPG, कह रहे हैं कि सीएनजी जो है वो एलपीजी के सापेक्ष अधिक ऊर्जा व्यय होता है, बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है। अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है क्या बच्चे, क्या बात कर दी, आई थिंक आप दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अब दिखाई देगा आप लोगों को। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपकी मेरी बात करूं तो यहाँ पर ये पहला जो स्टेटमेंट है बच्चों, ये तो क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट है। फिर दूसरा है कि सीएनजी तथा एलपीजी के सापेक्ष अधिक ऊर्जा अवयव होता है, तो दोस्तों यहाँ पर ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। थर्ड है कि सीएनजी गैस, सीएनजी वायु से हल्की होती है जबकि एलपीजी वायु से भारी होता है, ये भी हमारा करेक्ट स्टेटमेंट है। फिर फोर्थ ऑप्शन है दोस्तों, एलपीजी के यथोचित दहन के लिए वांछित वायु और गैस का अनुपात पच्चीस अनुपात एक है, जबकि सीएनजी का वांछित अनुपात लगभग दस अनुपात एक होता है। ये हमारा क्या है बच्चों, इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। आप लोगों का, आप लोगों को बच्चों याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, याद रखना है। क्लियर? टेलीफोन वाला गलत बताया है राजू यादव जी, टेलीफोन वाला गलत बताया है, क्या बात कर दी, सही में गलत बताए क्या? अगर सही जो हुआ ना तो दो चार जूते पड़ेंगे आप लोगों के। इसमें क्या गलत है बेटा, ये टेलीफोन अभिग्राही, अरे रिसीवर, रिसीवर, रिसीवर की बात हो रही है यहाँ पर, लगाने वाले की बात नहीं हो रही है। क्लियर? लगाने वाला होता तो इसका उल्टा होता, साउंड एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होती, ठीक है। रिसीवर में जो क्या होता है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है बच्चों किसमें होती है, वो चेंज होती है साउंड एनर्जी में। क्लियर दोस्तों? हाँ, अब मैं आपको दोस्तों बोलूंगी, ठीक है। सबसे आपको दिक्कत होती है, आपको बच्चे बोलो तो भी दिक्कत है, आपको और कुछ बोलो तो भी दिक्कत है, और क्वेश्चंस के आंसर सही है फिर भी जो है कह रहे हैं गलत है। प्लीज यार क्लास को डिस्टर्ब करने की कोशिश नहीं करें ना। फिर देखिए स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Consider the following statements regarding the benefits of neem coated urea and choose the correct statement using the codes given below. नीम लेपित यूरिया के फायदों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है और आप लोगों को ऐसे ही क्या करना है, लर्न करना है इसको। क्लियर? तो देखिए क्वेश्चन है कि नीम के लेपन फलस्वरूप यूरिया नियमित रूप से धीरे धीरे स्रावित होता है, जिससे पादप को अधिक मात्रा में पोषण प्राप्त करने में मदद मिलती है। यस, धीरे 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 यहाँ पर खाद मुक्त होगा तो पादप को बच्चों लंबे समय तक खाद की प्राप्ति होगी। Neem coating leads to more gradual release of urea helping plant gain more nutrients, तो बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। नीम एक प्राकृतिक कीटनाशक के रूप में कार्य करता है। Neem serves as a natural insecticide, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। थर्ड है कि नीम का लेपन भारी वित्तीय सहायता प्राप्त यूरिया के रसायन उद्योग तथा अन्य उपयोग जैसे मिलावट युक्त दूध बनाने के लिए की गई चोरी को रोकने में सहायक, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Neem coated helps to check heavily subsidised urea pilferage to chemical industry and other uses such as making of adulterated milk, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो तीनों के तीनों जो बच्चों करेक्ट स्टेटमेंट है। हालांकि ऐसा क्वेश्चन आप लोगों के नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। क्लियर?
तो यहाँ पर हमारा करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा फोर्थ। कौन सा हो जाएगा? फोर्थ जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि which vitamin helps in healing of wounds. इनमें से कौन सा विटामिन घाव के बढ़ने में सहायक है? घाव के बढ़ने में सहायक है। तो जिन बच्चों के 28 और 2 को पेपर हुए हैं उनके घाव हो रखे होंगे बहुत ही, तो बच्चों विटामिन सी लेने की जरूरत है ना दोस्तों। आपको क्या लेने की जरूरत है? विटामिन सी लेने की जरूरत है। क्लियर? इन सारे के सारे घाव आप लोगों के भर जाएंगे। यस, तो क्या होगा इसका आंसर फटाफट से बता दो। यस, बिल्कुल सही है। ओनली टेलीफोन होता तो गलत होता, लेकिन टेलीफोन रिसीवर बोल तो रहा है, अपने मन से कुछ भी बना लो आप लोग। हाँ, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या आ रहे हैं? यस, यहाँ पर दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर थर्ड। कौन सा हो जाएगा? थर्ड। आपको पता है विटामिन थर्ड जो है दोस्तों इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड। क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है। और इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज हो जाती है? तो डिजीज हो जाती है बच्चों स्कर्वी। क्या हो जाती है? स्कर्वी डिजीज हो जाती है। विटामिन ए की हम बात करें दोस्तों तो विटामिन ए का रासायनिक नाम जो है वो होता है रेटिनल। क्या होता है? रेटिनल या फिर रेटिनॉल, रेटिनल या फिर क्या होता है? रेटिनॉल, रेटिनॉल या फिर क्या होता है? रेटिनोइक एसिड। क्या होता है? रेटिनोइक एसिड, रेटिनोइक एसिड। और इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है? डिजीज होती है बच्चों कलर ब्लाइंडनेस। कौन सी होती है? कलर ब्लाइंडनेस होती है। क्या होती है? कलर ब्लाइंडनेस होती है, कलर ब्लाइंडनेस होती है। फिर है विटामिन बी। यदि मैं बी वन की बात करूं तो इसका केमिकल नेम होता है थियामिन, इसका केमिकल नेम होता है थियामिन। और इसकी डेफिशिएंसी से रोग होता है बेरी बेरी। कौन सा डिजीज होती है? बेरी बेरी डिजीज होती है। विटामिन के बारे में सारी चीजें पढ़ के जानी है। खोज किसने की थी, नाम किसने दिया था, वाटर सोल्यूबल विटामिन कौन से है, फैट सोल्यूबल विटामिन कौन से है, देन उनके केमिकल नेम, उनकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है, सबके सब आपको पढ़ के जाना है। क्लियर? तो देखिए यहाँ पर विटामिन डी, विटामिन डी का नाम होता है कैल्सिफेरोल। क्या होता है? कैल्सिफेरोल, कैल्सिफेरोल। और इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज होती है बच्चों? इसकी डेफिशिएंसी से डिजीज होती है रिकेट्स, या फिर उसको हम बोलते हैं ऑस्टियोमलेशिया। ऑस्टियोमलेशिया अडल्ट में हम उसको ऑस्टियोमलेशिया बोलते हैं और बुजुर्ग में हम उसको क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। क्लियर? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यस, अनिल सिंह जी का अच्छा क्वेश्चन आ रखा है। <laughs> अच्छा, भरा भी नहीं और भरेगा भी नहीं। हाँ, अनिल सिंह जी का एक अच्छा क्वेश्चन आ रहा है कि एब्जॉर्प्शन कहाँ पर होता है। मैं यदि आपसे बात करूं विटामिन का एब्जॉर्प्शन, यदि मैं विटामिन के एब्जॉर्प्शन की बात करूं, विटामिन का एब्जॉर्प्शन, तो देखिए यहाँ पर हमारे पास विटामिन कितने प्रकार के हैं। हमारे पास विटामिन है दो टाइप के। पहला है वाटर सोल्यूबल, कौन सा है? वाटर सोल्यूबल, वाटर सोल्यूबल, और दूसरे है फैट सोल्यूबल। क्या है? फैट सोल्यूबल, फैट सोल्यूबल। अब देखिए वाटर सोल्यूबल में हमारे पास क्या है, बी एंड सी, और इनका एब्जॉर्प्शन होता है इंटेस्टाइन में। कहां पर होता है? जो वाटर सोल्यूबल विटामिन है उनका एब्जॉर्प्शन होता है इंटेस्टाइन में। कहां पर होता है? आंत में होता है, तो इनका एब्जॉर्प्शन हो जाएगा इंटेस्टाइन में। कहां पर होता है? इंटेस्टाइन में होता है। और यदि मैं फैट सोल्यूबल विटामिन के एब्जॉर्प्शन की बात करूं तो फैट सोल्यूबल विटामिन जो है इनका एब्जॉर्प्शन लीवर में होता है। कहां पर होता है? लीवर में होता है। तो यहाँ पर विटामिन तो आपको पता ही है, vitamin A, vitamin D, E और के हो जाएगा, इनका एब्जॉर्प्शन होता है लीवर के अंदर। कहां पर होता है? लीवर में इनका एब्जॉर्प्शन होता है। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, हाँ सब कुछ मैं बताऊंगी, क्लास में तो आना नहीं है, रेगुलर पढ़ना तो है नहीं, है ना, सही बात है कि नहीं है? तो देखिए यहाँ पर इसकी खोज जो है मैं बता देती हूँ, पूछ लिया बच्चे ने तो विटामिन की खोज जो है बच्चों ये की थी हॉपकिंस। किसने की थी? हॉपकिंस, ल्यूनिन, हॉपकिंस, ल्यूनिन तथा फंक ने। किसने की थी? फंक ने। और नाम किसने दिया था बच्चों? नाम जो है वो फंक ने दिया था। क्लियर? करेक्ट आंसर हो जाएगा विटामिन सी। कौन सा हो जाएगा? Vitamin C. फिर देखिए next question, who invented penicillin? Penicillin की खोज किसने की थी? Option first is Stephenson, option third is Dunlop, option third is को, ऑप्शन फोर्थ है बच्चों अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो आपको बताना है कि पेनिसिलिन की डिस्कवरी किसने की थी, ठीक है। अच्छा गाड़ी का टाइम हो गया तो कोई बात नहीं ना, आपको क्या ऑफलाइन क्लास में थोड़ी आना है क्या, ऑनलाइन क्लास चल रही है ना, देख सकते हैं ना क्लास को, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर पेनिसिलिन की खोज जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी दोस्तों, और ये खोज की थी पेनिसिलियम नोटेटम में। किसमें की थी? पेनिसिलियम नोटेटम जो है क्या है, पेनिसिलियम नोटेटम जो है ये एक फंगस है। क्या है? एक फंगस है। ये क्या है? फंगल एंटीबायोटिक है। क्या है? फंगल एंटीबायोटिक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, फोर्थ जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। फिर देखिए next question, in which stage of mitotic division morphology of chromosomes is studied? समसूत्री विभाजन में किस अवस्था में गुणसूत्र की आकारिकी का अध्ययन किया जाता है? तो मैंने आपको बताया था कि विभाजन में चार अवस्थाएं होती है। पहली होती है प्रोफेज, सेकंड होती है मेटाफेज, थर्ड होती है एनाफेज, फोर्थ होती है टीलोफेज। उसमें जो मेटाफेज होती है, उसमें जो बच्चों मेटाफेज होती है, उसमें जो मेटाफेज होती है, मेटाफेज जो होती है उसमें क्या होता है, उसमें जो क्रोमोसोम्स होते हैं ये क्लियरली क्या हो जाते हैं, मेटाफेज प्लेट पर आ जाते हैं। कहां पर आ जाते हैं? मेटाफेज प्लेट पर आ जाते हैं। इसीलिए हम उसके अंदर उसकी मॉर्फोलॉजी की स्टडी कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड। कौन सा हो जाएगा? सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि in which cell organelle is the double membrane absent. आपको बताना है कि कोशिका के निम्नलिखित किस अणुकाय में दोहरी झिल्ली अनुपस्थित होती है। तो मैंने आपको तीनों के नाम बता रखा है कि किसमें डबल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती है, तो जो नहीं बता रखा है वो इसका क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। मतलब पूछ रहे हैं मेरे से लाइक कर सकता हूं क्या, किसको लाइक करना है बेटा, हाँ किसको लाइक करना है?
अरे क्रोमोसोम की मैं बात करूँ ना, पिछले वाले क्वेश्चन में आया था क्या क्रोमोसोम? हाँ तो मैं बता देती हूँ यहाँ पर क्रोमोसोम जो है, क्रोमोसोम जो है, क्रोमोसोम जो है बच्चों, क्रोमोसोम की हम बात करें तो देखो क्रोमोसोम जो है इसमें क्या होते हैं, डीएनए एंड प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं, डीएनए और प्रोटीन से ये मिलकर बने हुए होते हैं। अब देखिए मैं यदि बात करूँ ना एक क्रोमोसोम की, तो जैसे ये क्रोमोसोम है तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम क्रोमेटिड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, हम क्रोमेटिड बोलते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बच्चों इसका क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, सेंट्रोमियर होता है। क्या होता है, सेंट्रोमियर होता है, सेंट्रोमियर होता है। इसके अलावा इसमें क्या होता है बच्चों, यहाँ पर क्या होता है, क्रोमेटिन के धागे भी होते हैं, अंदर पदार्थ भी भरा हुआ होता है। इसके अलावा यहाँ पर क्या पाई जाती है, यहाँ पर इसमें न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होती है, न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होती है। और यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं, नो रीजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नो रीजन बोलते हैं। क्लियर, करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों सेकंड। क्या हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन आ, कौन से में डबल मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, तो आपको पता है कि न्यूक्लियस में तो डबल मेम्ब्रेन होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में भी डबल मेम्ब्रेन होती है, क्लोरोप्लास्ट में भी होती है। तो लाइसोसोम में जो है, लाइसोसोम जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें क्या होती है, केवल इसमें क्या होती है, सिंगल मेम्ब्रेन होती है। क्या होती है, सिंगल मेम्ब्रेन होती है, सिंगल मेम्ब्रेन होती है दोस्तों। और ये जो लाइसोसोम है, ये जो लाइसोसोम है, इस लाइसोसोम को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, हम इसको बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं सुसाइडल बैग। क्या बोलते हैं, सुसाइडल बैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, हम बोलते हैं सुइसाइडल बैग। क्या बोलते हैं, सुइसाइडल बैग बोलते हैं। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड। कौन सा हो जाएगा, थर्ड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि व्हाट इज मेटाबॉलिज्म, उपापचय क्या है। पहला है जैव अणु का संश्लेषण, synthesis of biomolecules. Option second है जैव अणु का टूटना, breaking of biomolecules. Option third है जैव अणु का टूट जाना व संश्लेषण, synthesis and breaking of biomolecules. Option four है जैव अणु का पुनर्गठन, रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ बायोमोलिक्यूल्स। तो आपको पता है कि मेटाबॉलिज्म जो है इसमें अणु का टूटना और बनना दोनों प्रक्रिया शामिल होती है, तो थर्ड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों कि दे the softest mineral among the following is, निम्नलिखित में से अधिकतम मृदु खनिज है। सबसे सॉफ्ट मैटर कौन सा है? पहला है जिप्सम, ऑप्शन सेकंड है क्वार्ट्ज, ऑप्शन थर्ड है फ्लोराइड्स, ऑप्शन फोर है टेलकम। टेल, टेल्क लिख रखा है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? मैम सब भूल गए जैसा लग रहे हैं, मतलब क्या सब कुछ भूल गए क्या पढ़ा वो? यस, आंसर क्या रखा है? सी। सी नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा फोर्थ। टेलकम, टेल्क जो है ये एक पाउडर होता है, टेल्क जो है ये पाउडर होता है जो हम चेहरे पर लगाते हैं ना, ताकि हम दूसरों को ये बता सके कि मैं कितना गोरा हूँ, कितनी गोरी हूँ, सही है कि नहीं है? तो ये टेलकम पाउडर जो है ये क्या होता है, सॉफ्टेस्ट होता है। क्या होता है, सॉफ्टेस्ट होता है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। कौन सा हो जाएगा? फोर्थ जो है ये करेक्ट आंसर हो जाएगा।
फिर देखिए next question, which one of the following is not a major contributor of carbon dioxide in atmosphere. निम्नलिखित में से कौन सा वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रधान योगदाता नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक सोर्स है जो वायुमंडल में बहुत कम CO2 release करता है, यानी कि मेजर कंट्रीब्यूटर CO2 का नहीं है। ठीक है, पागल हो गए हैं, कोई बात नहीं, पागलपन के दौरे पड़ते रहते हैं कभी कभी, है ना। फिर देखिए पहला है सीमेंट भट्टियां, सीमेंट क्लिन्स। सेकंड है ऊर्जा उत्पादक उद्योग, पावर जनरेशन इंडस्ट्री। सेकंड है ज्वालामुखी प्रस्फुटन, वोल्केनिक करप्शंस। फोर्थ है वाहन निकास, व्हीकल एग्जॉस्ट। फटाफट बता दो, क्वेश्चन पहले करवा रखा है मैंने आप लोगों को, पहले मैंने आपको करवा रखा है।
बोलो कि बताओ बीजों की संख्या।
फ्लोराइड्स क्या होते हैं? फ्लोराइड्स का मतलब जैसे मैं बात करूं तो देखिए फ्लोराइड्स का मतलब होता है, फ्लोराइड्स का मतलब होता है जैसे कि ये सी ए एफ टू होता है, इसको हम बोलते हैं कैल्शियम फ्लोराइड। क्या बोलते हैं? कैल्शियम फ्लोराइड। मतलब जो भी फ्लोराइड के कंपाउंड होते हैं ना उनको हम फ्लोराइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्लोराइड बोलते हैं। क्लियर ना? फ्लोराइड होते हैं। क्वार्ट्ज तो आपको पता ही बच्चों, क्वार्ट्ज जो होता है ये क्या होता है? क्रिस्टलीय ग्लास होता है, यानी कि अमॉर्फस ग्लास होता है। जिप्सम आपको पता है, जिप्सम क्या होता है? जिप्सम होता है C S O four dot two H two. और जब हम इसको 373 केल्विन टेम्परेचर पर गर्म करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर क्या बनता है? C S O four dot half H two बनता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? जिसको हम बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। जिसको हम क्या बोलते हैं? जिसको हम बोलते हैं प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्लियर? तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर फोर्थ। क्या हो जाएगा? फोर्थ जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा ज्वालामुखी प्रस्फुटन, यानी कि वोल्केनिक करप्शन जो है ये इसका मेजर जो है कंट्रीब्यूटर नहीं है, इसीलिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब हमारे न्यूमेरिकल्स स्टार्ट होते हैं। ठीक है, अब हमारे न्यूमेरिकल्स स्टार्ट होते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पर जिसका भी कल एग्जाम है दोस्तों, यहाँ पर जिनका कल एग्जाम है स्पेशली वो यहाँ पर ध्यान दे।
वह कपास। गेहूँ
क्लियर? तो क्वेश्चन है कि पृथ्वी का द्रव्यमान six into twenty four kilogram है तथा चंद्रमा का द्रव्यमान यानी कि मास ऑफ अर्थ आपको गिवन है six into ten to power twenty four K G and mass of moon जो है वो seven point four into ten to power twenty two K G है। आपको जो है distance between earth and moon जो है वो कितना गिवन है, वो है three point eight four into ten to power five kilometre. तो पृथ्वी द्वारा चंद्रमा पर लगाए गए बल का मान क्या होगा? यहाँ पर आपको बताना है कि पृथ्वी जो है वो चंद्रमा पर ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगाएगी। तो आप प्यारे बच्चों आपको सूत्र याद होना चाहिए, सॉरी प्यारे दोस्तों आपको सूत्र पता होना चाहिए। यहाँ पर
पूछ सकते हैं कि अपना
यार बेटे ना ये हमारे टाइपिस्ट जो है ना, ये टाइपिस्ट बड़े ही मतलब <clears throat> बदला ले रहे हैं मेरे से, ये हिंदी के क्वेश्चन ही टाइप करते हैं, इंग्लिश के करते ही नहीं है।
पहला ऑप्शन सर्वाधिक कौन सी फ़सल में
क्या पूछ रहे हैं, ऐसा क्या पूछ लिया जो मैंने नहीं पढ़ा? हाँ देखो यहाँ पर इंग्लिश वाले भी सुन लो, हमें क्या है? मास ऑफ़ अर्थ जो है, मैं यहाँ पर हमें गिवन है mass of earth mass of earth यानी कि मैं एम ई लिख दूँ यहाँ पर एम ई हमें गिवन है six into ten to power twenty four के के जी और हमें यहाँ पर मास ऑफ़ मून जो है मास ऑफ़ मून और मास ऑफ़ मून को हम क्या लिखेंगे? एम एम लिख सकते हैं। तो इसका मान गिवन है seven point four into ten to power twenty two K G clear और हमें डिस्टेंस डिस्टेंस दे रखी है दोनों के बीच की, वो है three point eight four into ten to power five kilometre ठीक है? यहाँ पर आपको याद रखना है, ये दूरी मीटर में है, यहाँ पर हमें मीटर में किलोमीटर में है, मीटर में बदलना पड़ेगा तो 3.84 और यहाँ पर मैं 1000 से गुणा करूँगी तो यहाँ पर मेरे पास पावर क्या आ जाएगी, टेन टू पावर एट और क्या आ जाएगी, मीटर आ जाएगी, क्या आ जाएगी, मीटर आ जाएगी, क्लियर?
ठीक है? परीक्षण बार का मतलब क्या होता है? सी रिफ्लेक्स का मतलब।
तो देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है, मैं यदि बात करूँ ग्रेविटेशनल फोर्स तो आपको पता है कि ये जो दो हमारे पास पिंड है, दो हमारे पास पिंड है, उन दोनों मास के क्या होती है, प्रोपोर्शनल होता है। और हम जब फाइनली फॉर्मूला निकालते हैं तो वो हमारे पास आता है G M one M two upon upon R square यानी कि डी स्क्वायर, ठीक है। अब एम वन जो है वो मास ऑफ़ अर्थ है, एम टू जो है वो मास ऑफ़ मून है। जी की वैल्यू जो है ये बच्चों यूनिवर्सल कांस्टेंट है दोस्तों, और इसका मान होता है six point six seven into ten to power ten to power minus eleven, ठीक है। और इसका यदि मैं यूनिट की बात करूँ तो क्या हो जाएगा, newton metre square, newton metre square upon क्या हो जाएगा, किलोग्राम स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हमारे पास हो जाएगी six point six seven into ten to power eleven minus eleven into यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है बच्चों six into ten to power twenty four K G into यहाँ पर मास ऑफ़ मून जो है वो है, थोड़ा सा छोटा लिख दिया मैं यहाँ पर, इसको कहाँ लिखूं, यहाँ पर लिख देती हूँ, ठीक है।
चालीस लाख। इसका मतलब तो हज़ार गेहूँ के दाने
तो एफ जी का मान क्या आएगा, सबसे पहले तो जी की वैल्यू रखेंगे तो six point six seven into ten to power minus eleven आएगा। फिर मास ऑफ़ अर्थ जो है वो कितना है, six into ten to power twenty four है। फिर मास ऑफ़ मून है वो कितना है, seven point four into ten to power twenty two है। अपॉन डी हमें दिया हुआ है, इसका स्क्वायर करना है तो three point eight four, three point eight four into ten to power eight और इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
दिया गया कई बार इसका न्यूट्रल हो सकता है, लेकिन कई बार इसका वो
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं आप लोगों के यहाँ पर। आप लोग कह रहे थे न्यूमेरिकल नहीं आ रहे, तो न्यूमेरिकल आ गए हैं, अब प्लीज जवाब किसी का भी नहीं आया। हाँ, एक अभिषेक सिंह पटेल ने करेक्ट फॉर्मूला लिखा है, G M one M two upon R square, बहुत बढ़िया। आप सॉल्यूशन आप खुद को करना है, ठीक है। यहाँ पर कैलकुलेशन है वो आपको सॉल्व करना है बस।
ये क्या है?
ठीक है, गुणा यहाँ पर क्या होता है,
अरे बच्चों फालतू के कमेंट नहीं करो यहाँ पर, है ना। क्वेश्चंस आ रहे हैं तो क्वेश्चंस के जवाब दो, बातें करवा लो बस, फालतू के कमेंट करवा लो आप लोगों से, क्वेश्चंस तो होते नहीं है।
टी डब्ल्यू को क्या
अब देखिए क्वेश्चन है कि एक कार किसी कगार से गिरकर पॉइंट पांच सेकंड में धरती पर आ जाती है। किसी कगार में कार फंसी हुई है और वो वहां से गिरती है और कहां पर आ जाती है, पॉइंट पांच सेकंड में धरती पर आ जाती है।
ये क्या हो गया, क्षेत्रफल कितना हो गया इसका,
परिकलन में सरलता के लिए यहाँ पर यदि हमारे जी यूज में आ रहा है तो इसका वैल्यू हमें क्या लेना है, टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेना है।
है ना।
क्लियर।
आप यहाँ
अब हमें तीन क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। अब देखो यहाँ पर कार गिर रही है, पहले तो मैं आपको बता दूं कार गिर रही है, इसका मतलब इसका जो
आर का मतलब होता है
इनिशियल वेलोसिटी है ये जीरो होगा।
क्या होगा कगार,
कोई भी वस्तु जब गिरती है तो उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो होता है।
टी मतलब होता है
जैसे हम बोलते हैं कि किसी पिंड को स्वतंत्रता पूर्वक गिरवाया जा, गिराया जाता है। जैसे ये मेरा मोबाइल है, जैसे ये मेरा मोबाइल है, इसको मैं यदि यहाँ से छोड़ूं, इस तरीके से गिराऊं, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, इसकी इनिशियल वेलोसिटी होगी जीरो। क्या होगी, जीरो। ठीक है। अब देखिए टाइम कितना ले रही है धरती पर आने में, टाइम कितना ले रहे हैं, पॉइंट फाइव सेकंड ले रहे हैं, पॉइंट फाइव सेकंड ले रहे हैं। अब निकालना क्या है देख लो यहाँ पर। पहला है कि धरती पर टकराते समय कार की चाल क्या होगी। अब ऑब्वियसली सी बात है कि कहीं पहाड़ों में कगार में फंस गए, कार वहां से गिरेगी तो हम बहुत ही जोरदार वहां पर वेग से टकराएंगे, आपको ये पता है। यानी कि हमें पहला पूछा है कि जब ये कार, जैसे ये कार यहाँ पर फंसी हुई है, ये कार है हमारी छोटी सी, ये धरती पर आ रही है बच्चों, ये यहाँ पर ठपाक से गिरेगी तो यहाँ पर वेलोसिटी क्या है, यानी कि पूछा है इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या है। ठीक है, तो हमें क्या क्या दिया हुआ है, हमें क्या क्या दिया है यहाँ पर, v is equal to, आपको पता है फर्स्ट इक्वेशन यदि हम लगाएंगे यहाँ पर तो v is equal to u plus G T हो जाएगा, एटी की जगह क्या हो जाएगा, जी टी हो जाएगा।
का मतलब ये होता है
V हमें निकालना है, v हमें निकालना है, u हमारा जीरो है प्लस जी टी, जी का मान हमें सरलता के लिए दस लेना है, इंटू टी कितना है, टी है बच्चों पॉइंट फाइव सेकंड। इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो फाइनल वेलोसिटी है कितना हो जाएगा, फाइव मीटर पर सेकंड। क्या आ जाएगा, five metre per second. Clear.
अब सर इसको फॉर्मूला कैसे बनाए, देखो दोबारा बोल रहा हूँ, PG में सब
Yes, Raghuvendra Singh का करेक्ट आंसर आ रहा है, इसके अलावा रघुवेंद्र सिंह का ही आंसर आ रहा है, इसके अलावा किसी का भी आंसर नहीं आ रहा है। ऑप्शन सेकंड मतलब क्वेश्चन सेकंड है कि पॉइंट फाइव सेकंड के दौरान इसकी औसत चाल क्या होगी, आपको बताना है कि एवरेज स्पीड क्या होगी इसकी। तो एवरेज स्पीड हम कैसे निकालते हैं दोस्तों, हम एवरेज स्पीड निकालने के लिए क्या करते हैं, final velocity plus initial velocity upon two करेंगे। तो आपको पता है फाइनल वेलोसिटी कितनी है, फाइव है, इनिशियल कितनी है, जीरो है, अपॉन टू करेंगे यानी कि फाइव अपॉन टू तो कितना आ जाएगा, two point five metre per second. क्या आ जाएगा, एवरेज वेलोसिटी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एवरेज वेलोसिटी की वैल्यू आ जाएगी two point five metre per second. ठीक है,
ये दोनों आ सकते हैं बीस ठीक है।
फिर देखिए, हाँ मोबाइल गिरा के दिखाइए प्लीज, अपना गिरा के देख ले, एक्सपेरिमेंट कर ले ना, पता चल जाएगा। फिर देखिए थर्ड है, थर्ड है, धरती से कगार कितनी ऊंचाई पर है।
हजार
आपको ये पूछा है कि ये कार जो गिरी है ना धरती पे, ये कितनी ऊंचाई से गिरी है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या चीज है। देखो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी है। तो मैं यदि ये वाला फॉर्मूला लगाऊं v square u square plus two g h, तो यहाँ पर आपको पता है हमारा यू तो क्या है, जीरो है, v final कितना है, फाइव है, तो ये फाइव का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, is equal to two into ten into क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। तो एच इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, five into five, five into five upon क्या हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा। तो क्या आ जाएगा, पच्चीस अपॉन ट्वेंटी, पच्चीस अपॉन ट्वेंटी यानी कि पाँच, पाँच पाँच पच्चीस और पाँच चौक बीस, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पाँच बटा चार यानी कि one point two five, one point two five metre आ जाएगा, ठीक है। तो ये कार बहुत ही कम ऊंचाई से गिरी है, one point two five metre की ऊंचाई से गिरी है। क्लियर?
क्या हो रहा था कि ग्राम से होता है के जी से होता है, इसको हजार में डाल देते हैं, क्या ये किलोग्राम।
सुन लो, सुन लो, कुछ भी सुन लो, आप लोगों के कान हैं, कहने वालों के काम है, तो आप सुन लो कुछ भी, <laughs> क्या दिक्कत है। तो बच्चों यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा पहला जो है कि टकराते समय, टकराते समय कोलिजन के टाइम जो वेलोसिटी ऑफ कार है वो क्या होगी, वो होगी five metre per second. Average speed जो है इसकी वैल्यू हो जाएगी टू पॉइंट फाइव। इसकी, इसकी जो है आंसर बच्चों क्या हो जाएगा, देखो पहला तो हमारा आ गया five metre per second, second average velocity जो है वो टू पॉइंट फाइव, और थर्ड जो हाइट आई है वो हमारा आंसर कितना आया, वन पॉइंट टू फाइव मीटर आया। कितना है, वन पॉइंट टू फाइव मीटर आया है, करेक्ट? यस, बहुत बढ़िया। रिया चौधरी, नीरज चौहान, कमल प्रजापति, बिल्कुल करेक्ट।
करते हुए आराम से
सॉरी सॉरी कमल प्रजापति आपके आंसर बारह पॉइंट पांच कैसे आ रहे हैं, बारह पॉइंट पांच नहीं आएगा आंसर, वन पॉइंट टू फाइव metre आएगा, ठीक है, वन पॉइंट टू फाइव मीटर आएगा, क्लियर।
प्रगति नामक समस्या है और इस
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए और आंसर देने की कोशिश कीजिए, ठीक है।
एक यदि मक्का देखो यहाँ पर बता रहा हूँ मैं आपको, ये क्वेश्चन इतना लंबा नहीं आएगा,
देखिए यहाँ पर एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर दिशा में ऊपर की ओर फेंका जाता है। अब कोई आपका मोबाइल है उसको फेंका जाता है, ठीक है, ऊपर की तरफ आप फेंक रहे हो, ये दस मीटर की ऊंचाई पर पहुंचती है, यानी कि ये आपकी कोई वस्तु है, ये आपका पास बॉल है, आप इसको फेंक रहे हो और ये कितनी ऊंचाई पर जाती है, ये ऊंचाई पर जाती है दस मीटर। कितनी ऊंचाई पर जाती है, टेन मीटर पर ये जाती है, क्लियर। फिर देखिए आपको निकालना क्या है, वस्तु कितने वेग से ऊपर फेंकी गई, इसका मतलब है कि इसका इनिशियल वेलोसिटी कुछ न कुछ था, हमने इसको फेंका है, इसका मतलब जब हमने फेंका था इसका मतलब इसको किसी न किसी वेलोसिटी से हम, हमने इसको फेंका था। तो हमसे पूछे हैं कि इसकी इनिशियल वेलोसिटी यानी कि यू की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। अब आपको याद होगा, हाँ इधर उधर पॉइंट हो गया तो ऐसे नहीं करना है, ऑप्शंस मिलेंगे आपको इस तरीके से, ठीक है, इसीलिए आपको ध्यान केयरफुली आपको आंसर देने हैं, क्योंकि आप जो गलती करते हैं ना वो एग्जामिनर पहले ही ऑप्शन में डाल रखे होते हैं उसने, तो हमारा गलत हो जाता है क्वेश्चन, गलत नहीं करने हैं, ठीक है। फिर देखिए अब आपको याद होगा कि हम किसी भी वस्तु को ऊपर फेंकते हैं, चाहे वो हमारा मोबाइल हो, चाहे बॉल हो या कोई भी वस्तु हो, तो एक निश्चित ऊंचाई पर जब वस्तु पहुँच जाएगी तब वो रुक जाएगी, यानी कि उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो होगी, तभी तो वो वापस नीचे की तरफ आएगी। सही बात है कि नहीं है? गेंद को आप फेंकते हैं ऊपर की तरफ तो गेंद ऊपर जाती है, लेकिन एक अधिकतम ऊंचाई पर जाने के बाद उसकी वेलोसिटी जीरो होती है, इसीलिए उस ऊंचाई पर जाने के बाद बॉल नीचे आ जाती है, ठीक है।
चालीस को
इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी फाइनल वेलोसिटी जो है इसका मान जीरो होगा। जी हम टेन लेंगे यहाँ पर, या फिर हम 9.8 मीटर पर सेकंड भी ले सकते हैं, 9.8 मीटर पर सेकंड भी ले सकते हैं, क्लियर।
आर मतलब बता दिया बीस है। अब इसको अगर मान लो मीटर में कन्वर्ट करूँगा तो मैं क्या करूँगा इसको सौ का भाग दूँगा।
तो देखिए यहाँ पर ऊंचाई भी दे रखा है, तो हम हमें क्या निकालना है यहाँ पर मैं यदि बात करूँ तो हमारे पास जो है एक सूत्र आता है वी स्क्वायर थर्ड, न्यूटन की गति का जो थर्ड नियम है वो है v square is equal to U square plus two G H.
मीटर में आ जाएगा।
क्या हो जाएगा? टू जी एच, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस आएगा क्योंकि ये बॉल ऊपर की तरफ गई है, ग्रेविटेशनल जो है बच्चों नीचे की तरफ लग रहा है, तो क्या हो जाएगा माइनस टू जी एच। यहाँ पर यू जो है वो हमें फाइंड आउट करना है, इसकी वैल्यू क्या है, जीरो है, तो u square minus two into G ten हो जाएगा, इंटू क्या हो जाएगा, एच हो जाएगा। तो हमारे पास you square जो है वो कितना हो जाएगा, two into ten into height कितनी दे रखी है, टेन दे रखी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे तो u is equal to क्या हो जाएगा, under root under root two hundred, ठीक है, टू हंड्रेड। हाँ ये बिल्कुल सही कह रहे हैं नितेश आर्या। यहाँ पर हम 9.8 इसलिए लेंगे, वो इसलिए लेंगे क्योंकि हम यदि यहाँ पर 9.8 लेंगे ना, यहाँ पर मैं यदि 9.8 लूँगी तो क्या होगा, यहाँ पर ये जीरो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर आएगा बच्चों 196। क्या आएगा 196, और 196 जो है ये किसका रूट है, 196 जो है ये किसका रूट है, ये है 14 का रूट। किसका रूट है, 14 का रूट है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर जो है वो 14 मीटर आ जाएगा, क्लियर। तो यदि आपको लाइन में कह रखा है कि आप जी को 10 लीजिए तब आपको लेना है, नहीं कह रहे हैं तब आपको 9.8 ही लेना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर जो है हमारा पहले क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, 14 मीटर हो जाएगा। फिर कह रहे हैं कि वस्तु द्वारा उच्चतम बिंदु तक पहुँचने में लिया गया समय, इस बिंदु पर जब पहुंचेगा तब यहाँ पर इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास आ चुकी है, ऊंचाई हमें दे रखी है, तो समय कितना होगा। तो अब देखिए यहाँ पर यदि मैं ये वाला फॉर्मूला लगाऊं, यदि ये वाला फॉर्मूला मैं लगाऊं v is equal to U plus A T, तो v तो जीरो हो जाएगा, u आपके पास आ रखा है 14, माइनस होगा ऊपर की तरफ जा रही है तो, और क्या हो जाएगा g 9.8 रख दूं, इंटू क्या हो जाएगा t हो जाएगा। तो ऐसा फुल सूत्र नहीं रखेंगे क्योंकि h भी है, तो मैं यहाँ पर सेकंड इक्वेशन लगाती हूँ। सेकंड इक्वेशन क्या है हमारी, s is equal to h या s लिख सकते हैं, u t
चालीस गुना बीस है।
नहीं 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 बच्चों, यही पर हमें पहला ही सूत्र लगाना पड़ेगा, v is equal to U plus A T. यहाँ पर क्या हो जाएगा, u माइनस जी टी हो जाएगा, v क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो u बराबर क्या हो जाएगा, जी टी हो जाएगा, तो t बराबर क्या हो जाएगा, u upon g, u upon g, u कितना है हमारे पास 14 अपॉन हम यहाँ पर 10 लेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, 1.4 आएगा। कितना आएगा, 1.4 सेकंड। यस, बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
हजार कहाँ पे आएगा?
आप लगा के देखेंगे ना तो आपको इक्वेशन पता चल जाएगा कि कौन सी इक्वेशन आने वाली है। तो हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर जो है वो तो क्या हो जाएगा, वो तो हो जाएगा 14 मीटर। कितना हो जाएगा, 14 मीटर आ जाएगा। और दूसरे का जो आंसर है वो कितना हो जाएगा, 1.4 सेकंड आ जाएगा। क्या आ जाएगा, 1.4 सेकंड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, very very easy question. Question है कि एक वस्तु का द्रव्यमान 10 किलोग्राम है, पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा, फटाफट बता दो। यहाँ पर हमें मास गिवन है, mass of an object given है 10 केजी, वेट आपको फाइंड आउट करना है, वेट क्या होता है, एम इंटू जी, मास कितना है 10 इंटू नाइन पॉइंट एट ले लो, तो यहाँ पर वेट जो है वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 98 न्यूटन। कितना आ जाएगा, 98 न्यूटन। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 98 न्यूटन आ जाएगा। क्या आ जाएगा, 98 न्यूटन जो है वो आ जाएगा।
लोग संख्या कैसे याद करेंगे?
आंसर किसी का भी नहीं आया, आपस में बातें चल रही हैं, आपस में बातें चल रही है, बहुत बढ़िया, लगातार बातें करते रहो बच्चों। यहाँ पर मैं क्वेश्चन सॉल्व करती रहूं, सही है ना। हाँ, अब केजी नहीं, केजी नहीं, आंसर यूनिट जो है वो न्यूटन होगा। क्या होगा, न्यूटन होगा। क्लियर, वेट निकालना है हमको, ना कि हमें द्रव्यमान निकालना है।
are into
क्लियर ना, तो आंसर न्यूटन में आएगा 98 न्यूटन। फिर देखिए, एक वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पर 10 न्यूटन आता है, नहीं वेट ऑन अर्थ जो है वो कितना है, 10 न्यूटन है। इसका भार चंद्रमा की सतह पर कितना होगा? अरे कितना हंगामा हुआ था यार उस दिन, हमारे गलत हो गया था है ना चंद्रमा वाला क्वेश्चन, तो बिल्कुल इसको सही करना है। आपको पता है कि जो पृथ्वी पर वेट है,
कैसे याद
मून पर वेट जो है वो वन अपॉइंट सिक्स क्या होता है, डब्ल्यू ई होता है, यानी कि चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार जो है वो पृथ्वी पर भार का एक बटा सिक्स होता है। तो चंद्रमा पर हमें वेट निकालना है तो हम क्या करेंगे, one point six into W E का मान दे रखा है, तो क्या आ जाएगा, टेन अपॉइंट सिक्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा, टेन अपॉइंट सिक्स आ जाएगा। ठीक है, वेरी गुड, इसको सॉल्व कर लेना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कि निम्न में से किस भाग से लोहे में जंग लग जाता है?
मक्का
Which of the following cause, किस भाग से नहीं, एक्चुअली किस कारण से है ना, किस कारण से,
पाँच
किस कारण से लोहे में जंग लग जाता है? Which of the following causes rusting of iron goes? First is oxidation, second is reduction, third is chemical reaction with oxygen, fourth है chemical reaction with water, sorry CO two. तो आपको पता है कि रस्ट, रस्ट ऑफ आयरन की मैं बात करूं,
पौधों की
रस्ट ऑफ आयरन, तो रस्ट ऑफ आयरन जो है ये क्या है? रस्ट ऑफ आयरन जो है ये कोरोजन है। अरे कोरोजन है कि नहीं है? कोरोजन का एक टाइप है, संक्षारण का एक टाइप है। बहुत बढ़िया। फिर देखिए कोरोजन है, और यहाँ पर जब ये आयरन जो है ये जब आर्द्र ऑक्सीजन के संपर्क में आता है तो ये बनाता है आयरन ऑक्साइड और ये बनाता है एक्स एच टू, ठीक है।
संख्या पौधों की संख्या यहाँ पर
यहाँ पर आयरन का क्या हुआ है? ऑक्सीडेशन हुआ है। क्या हुआ है? ऑक्सीडेशन हुआ है।
ठीक है, यहाँ भी स्क्वायर हो गया।
तो पहला हो जाएगा ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन, और तो यहाँ पर देखो पहला जो है हमारा करेक्ट होगा, रिडक्शन नहीं होगा।
Are
फिर कह रहा है कि CO2 या ऑक्सीजन के साथ, तो आपको पता है रिएक्शन किसके साथ हो रही है, ऑक्सीजन के साथ हो रही है, तो ये हमारा करेक्ट होगा, ये इनकरेक्ट होगा। तो हमें क्या पूछे हैं, करेक्ट कॉजेज पूछे हैं, तो यहाँ पर फर्स्ट और थर्ड, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, fourth is our correct answer, fourth जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चों के गलत आंसर आ रहे हैं बेटा, गलत आंसर क्यों आ रहे हैं? अच्छा क्वेश्चन है, फिर अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं तो क्वेश्चन है हमारे सामने कि कॉपर इलेक्ट्रोड का प्रयोग करके कॉपर सल्फेट के जलीय घोल के विद्युत अपघटन से क्या प्राप्त होता है। The electrolysis of aqueous solution of copper sulphate using copper electrodes gives. तो एक फंडा याद रखना है, ठीक है, जब भी किसी मेटल का सोल्ट दे, यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, कॉपर सल्फेट ही तो दिया हुआ है, कॉपर सल्फेट ही तो दिया हुआ है। तो ये हमारा कॉपर सल्फेट आपको पता है ये नीले रंग का होता है, आयरन की छड़ डालने पर ये क्या हो जाता है, इसका कलर फीका पड़ जाता है और लोहे की कील जो ब्राउनिश हो जाती है। ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था ना कि जब लोहे की कील को हम कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं तो क्या होता है, किया ना ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने।
दूरी रखते हो तो बताओ उसमें पौधों की संख्या
अरे यार शायरी वायरी नहीं आती है, आज की क्लास समाप्त होगी फिर मैं एक शायरी सुनाऊँगी, ठीक है, पहले चुपचाप पढ़ लो फिर बाद में शायरी सुनाएँगे। देखिए कॉपर सल्फेट है और इसमें क्या है, कॉपर का इलेक्ट्रोड लगा हुआ है।
उसी पौधे की होती है,
अब हमेशा याद रखना इलेक्ट्रोड दो होंगे, हमेशा इलेक्ट्रोड दो होंगे, एक होगा कैथोड,
लेकिन मान लो एक कतार तो यहाँ पर है, दूसरी कतार यहाँ
कैथोड और दूसरा होगा एनोड। कौन सा होगा, एनोड होगा। अब हमें ऐसा ध्यान में रखना है कि हमें जनरली कैथोड पर मेटल मिलती है, क्या मिलती है, मेटल मिलती है।
तो एक कतार
इसका मतलब क्या होगा, मेटल कौन सी है, यहाँ पर कॉपर है तो हमें कैथोड पर कौन सी मेटल मिलेगी, कॉपर मेटल मिलेगी।
पौधे से उसको बोलते हैं पौधे की
और एनोड पर हमें जनरली कोई गैस यहाँ पर प्राप्त होती है।
ये प्रकार
तो यहाँ पर आप मुझे बताइए कि कॉपर सल्फेट है तो यहाँ पर गैस कौन सी होगी, ऑक्सीजन होगी, तो एनोड पर हमें कौन सी गैस रिलीज होगी बच्चों, ऑक्सीजन गैस रिलीज होगी। तो देखिए यहाँ पर
सभी सब्जेक्ट के एग्जाम में कोई भी कॉम्पिटिशन हो सकती है।
कैथोड पर कॉपर और एनोड पर ऑक्सीजन, यस हमारा फर्स्ट जो है वो करेक्ट आंसर। फिर कह रहे हैं एनोड पर कॉपर नहीं, एनोड पर धातु नहीं प्राप्त होती है, एनोड और कैथोड पर कॉपर बिल्कुल नहीं, बिल्कुल दोनों पर कॉपर नहीं आती है। कैथोड पर हाइड्रोजन और एनोड, कैथोड पर हाइड्रोजन और एनोड पर ऑक्सीजन नहीं, बिल्कुल नहीं। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट, कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा।
यदि आप
क्लियर नहीं दिख रहा है बेटा, क्या हुआ, क्लियर क्यों नहीं दिख रहा है, क्लियर क्यों नहीं दिख रहा है यार।
पौधों की संख्या पौधों की संख्या
दिख रहा होगा आई थिंक.
तैतीस है।
जिनके इरादे मेहनत की शाही से लिखे होते हैं उनके किस्मत के पन्ने भी खाली नहीं होते हैं। क्या बात है, नरेश कुमार जी का पेपर भी अच्छा हुआ, बड़े शायर भी लगते हैं ये लोग, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट, कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रिया में in the following chemical reaction आपको रिएक्शन दे रखी है, आपको रिएक्शन दे रखी है। प्यारे दोस्तों, आपको जब भी रिएक्शन दे रखी होती है तो एक बार अपने हाथ से रिएक्शन को लिख के देखा करो ताकि आपको बहुत सारी चीजें याद आ जाए, ठीक है।
अब इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा डियर तो बोल सकते हो ये तो कितना भी हो सकता है,
तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हमें,
कितना भी हो सकता है, लेकिन ऐसे डियर में हमेशा आपको ऑप्शन मिलेगा। जैसे आपको आएगा सात गुणा
तो यहाँ पर हमें रिएक्शन दिया हुआ है F, F E two O three plus three C O plus three C O, product में मिल रहा है टू एफ ई, यहाँ टू एफ ई है, ठीक है, और plus three C O two, plus three C O two, ठीक है।
बीस, वहां पर
तो आपको ऑप्शंस दिए हुए कि यहाँ पर CO is an oxidising reagent, second है कि CO is the reducing agent, third है सीओ उदासीन है, सीओ इज न्यूट्रल, और फोर्थ है कि सीओ उत्प्रेरक का कार्य करता है, CO act as a catalyst.
यहाँ पर हमारे को मालूम कैसे चलेगा कि भाई कौन सा है। देखो डियर, अपने को सबसे बात बता दूं आपको, सबसे पहले तो
Paper hard आया था तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, हमारी तीन दिन की क्लासें देख लेना, आज वाली और, अ, पिछले इससे पहले वाली जो दो क्लासें हुई ना, एक बार प्लीज देख लेना, बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों से हो जाएंगे, ठीक है।
हमेशा याद रखना, पौधों की संख्या अपने पास
पांच को है तो बिल्कुल आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। पिछली हमारी जो भी दो चार पांच क्लासें हैं वो, अ, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स हैं, इसलिए बाकी तो हमारी सारी क्लासें इंपॉर्टेंट ही वैसे भी। तो देखिए यहाँ पर, अ, मैं आपसे बात करूँ तो कार्बन हो गया या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ये किसके तरह काम करते हैं बच्चों?
आर इंटू
ये करते हैं रिड्यूसिंग एजेंट की तरह। किसके तरह काम करते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करते हैं। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वैसे भी आपको पता है कि ये ऑक्सीजन निकल रहा है, यानी कि क्या हो रहा है, इसका अपचयन हो रहा है, यानी कि ये किसकी तरह काम करता है, ये अपचायक की तरह काम करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सीओ जो है वो क्या है, अपचायक है। सेकंड जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों।
काम क्या करना है,
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नए पदार्थ का निर्माण होता है, तो आपने पढ़ा होगा physical change and chemical change. Physical change में नया पदार्थ नहीं बनता है, केमिकल चेंज में नया पदार्थ बनता है क्योंकि पदार्थ का केमिकल कंपोजिशन चेंज हो जाता है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर जो ऑप्शंस हमें दिए हुए हैं उसमें किसमें जो है वो केमिकल चेंज हो रहा है। पहला है कोयले के दहन में कंबसन ऑफ कोल, एसीटोन का वाष्पन, वाष्पन एक तरीके से क्या है, अवस्था परिवर्तन है, तो ये क्या है, फिजिकल चेंज है, क्या है, फिजिकल चेंज है, फिजिकल चेंज है। और थर्ड है कपूर का ऊर्ध्वपातन। ऊर्ध्वपातन क्या होता है? ऊर्ध्वपातन का मतलब होता है solid to direct, solid to direct gas में कन्वर्ट होना। ये, ये क्या है बच्चों, ये भी एक क्या है, फिजिकल चेंज है, ये भी एक क्या है, फिजिकल चेंज है।
आए तो डियर।
और मक्खन का पिघलना, मक्खन का पिघलना, है ना, तो मक्खन का पिघलना भी क्या है, पिघल रहा है टेम्परेचर बढ़ने की वजह से, तो वापस टेम्परेचर कम होगा तो वापस जमकर ठोस अवस्था में आ जाएगा, सॉलिड में आ जाएगा। तो ये भी किसका एग्जाम्पल है, ये भी एक फिजिकल चेंज का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है, फिजिकल चेंज का एग्जाम्पल है। क्लियर। पहला है यहाँ पर कोयले का दहन और कंबसन जो है, कंबसन जो है ये क्या होता है, ये केमिकल चेंज होता है। क्या होता है, केमिकल चेंज होता है। और केमिकल चेंज में क्या होता है, हमें नया पदार्थ प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, हमें नया पदार्थ प्राप्त होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा फर्स्ट, कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, लेवल का क्वेश्चन है, तो आंसर देना है आप लोगों को। क्वेश्चन है हमारा कि जब लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है तो वो लेड मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन में विखंडित हो जाता है। ये अभिक्रिया का एक उदाहरण है। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा रहे हैं।
सुनना होता है।
अभिक्रिया से रिलेटेड हर शिफ्ट में कोई न कोई एक क्वेश्चन आ रहा है, तो आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए। आपको बोला है कि लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट होता है पीबी एनओ थ्री का होल ट्वाइस।
डिवाइडेड बाई
इसको क्या करते हैं, गर्म किया जाता है तो हमें प्राप्त होता है लेड मोनोऑक्साइड, पीबीओ प्राप्त होता है। इसके अलावा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 प्राप्त होती है। इसके अलावा हमें ऑक्सीजन भी प्राप्त होती है। रिएक्शन बैलेंस नहीं है, हमें इसको मेजर जो हमें रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स दिए हुए हैं मैं उसकी बात कर रही हूँ। क्लियर? हाँ बिल्कुल, रघुवेंद्र सिंह का बिल्कुल करेक्ट आंसर आ रहा है। तो यहाँ पर अभिक्रिया को देखिए एक बार गौर से देखिए, यहाँ पर हमारे पास सिंगल रिएक्टेंट है। लेड नाइट्रेट क्या है, एकल उत्पाद है, सॉरी एकल अभिकारक है, सिंगल रिएक्टेंट है। जब इसको हम हीट देते हैं, जब हम इसको गर्म करते हैं तो ये दो से अधिक क्या बना रहा है, प्रोडक्ट बना रहा है, यानी कि सिंगल रिएक्टेंट जो है वो टू और मोर प्रोडक्ट में क्या हो रहा है, कन्वर्ट हो रहा है। तो एक पदार्थ क्या हो रहा है, टूट रहा है, तो विखंडन हो रहा है, तो इस अभिक्रिया का टाइप कौन सा हो जाएगा, अपघटन अभिक्रिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डीकम्पोजिशन रिएक्शन हो जाएगा। बेटा डबल डिस्प्लेसमेंट पूछा हुआ था, ये हमें जो दिया हुआ है ना, ये डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जाम्पल नहीं है, ये एग्जाम्पल है। <laughs> अरे नहीं बेटा, ज्यादा बार डिकम्पोजिशन कैसे होगा, ऐसा नहीं होता है कुछ भी, मतलब डिस्प्लेसमेंट डबल टाइम होता है तो इसका मतलब ये थोड़ी कि डिकम्पोजिशन भी डबल टाइम होगा, ऐसा नहीं होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शंस दिया हुआ है लेकिन ऐसा जनरल नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा अपघटन अभिक्रिया। आपको बताएँ कॉम्बिनेशन रिएक्शन, तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन में इसका जस्ट अपोजिट होता है। यदि मैं इन सबको मिलाऊं और मुझे सिंगल प्रोडक्ट मिले, यानी कि जैसे हम करवाते हैं ना CaO की अभिक्रिया में किससे करवाऊं, वाटर के साथ करवाऊं, तो मुझे प्राप्त होता है CaOH का होल ट्वाइस, यानी कि बिना बुझे हुए चूने की अभिक्रिया में जल के साथ करवाऊं तो बुझा हुआ चूना प्राप्त होता है, यानी कि दो अभिकारक है, सिंगल प्रोडक्ट है। तब ऐसी रिएक्शन जो है वो क्या कहलाती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहलाती है। क्या कहलाती है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहलाती है। विस्थापन अभिक्रिया आपको पता है कि जैसे मैं यदि जिंक की अभिक्रिया कॉपर सल्फेट से करवाऊं तो जिंक कॉपर को रिप्लेस कर देगा और क्या बना लेगा, जिंक सल्फेट प्लस कॉपर बना लेगा। ये किसका एग्जांपल है, ये विस्थापन का एग्जांपल है। और मैं बात करूं कि डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जांपल क्या है,
इनवेसिव की बात करें तो इनवेसिव बात ठीक है, ऐसे आ गया।
Double displacement, double displacement,
परसेंट
double displacement में क्या होता है? आयन एक्सचेंज होते हैं। क्या होता है? आयन एक्सचेंज होते हैं। जैसे मैं बात करूं, जैसे मैं बात करूं तो यहां पर हो जाएगा बेरियम सल्फेट, क्या हो जाएगा? बेरियम सल्फेट, और मैं यहां पर ले लूं Na2 NaCl, क्या ले लूं मैं? NaCl ले लूं, तो मुझे क्या प्राप्त होगा? मुझे प्राप्त होगा, सॉरी सॉरी यहाँ पर अलग लूंगी मैं, यहाँ पर मैं यहाँ पर ले लेती हूँ बेरियम क्लोराइड, और बेरियम क्लोराइड की अभिक्रिया मैं किससे कराऊं बच्चों? मैं करवाऊं यहाँ पर Na2SO4 से। किससे करवाऊं? Na2SO4 से करवाऊं। तो इसका धनायन इसके ऋणायन के साथ, इसका ऋणायन इसके धनायन के साथ, तो यहाँ पर क्या बना लेंगे? ये बना लेंगे बेरियम सल्फेट। क्या बना लेंगे? बेरियम सल्फेट, और क्या बना लेंगे? ये बना लेंगे सोडियम क्लोराइड, ठीक है। तो ये अभिक्रिया जो है, ये अभिक्रिया जो है, ये डबल डिस्प्लेसमेंट का एग्जांपल है। डबल डिस्प्लेसमेंट वैसे भी आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर हमेशा रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कम से कम दो तो होंगे ही होंगे, क्योंकि दो के बीच में तो आयन एक्सचेंज होगा ना। तो जब भी आपको रिएक्टेंट और प्रोडक्ट जो है बच्चों दो दो दे रखे हो, तब प्रोबेबिलिटी ज्यादा ये रहती है कि वहां पर आंसर क्या होगा हमारा, डबल डिस्प्लेसमेंट होगा। क्लियर? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन का थर्ड। कौन सा हो जाएगा? थर्ड जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि H2 plus Cl2 से 2HCl में कन्वर्ट हो रहा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? H2 is being reduced, यानी कि H2 का अपचयन हो रहा है, या फिर H2 का ऑक्सीकरण हो रहा है, या फिर Cl2 का ऑक्सीकरण हो रहा है, या फिर उपयुक्त सभी, या फिर उपयुक्त सभी। फटाफट बता दो करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट बता दो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका।
आप सुनिए, ज़ीरो के ऊपर कितना अपने पास बीस, कितना हो गया बीस के पास। देखो यहाँ पर पहले लिखो उसमें क्या होता है बीस
क्लियर नहीं दिख रहा है बेटा, क्लियर क्यों नहीं दिख रहा है यार? क्लियरिटी तो आ रही है, क्या दिक्कत आ रही है?
चार आगे कितना
यस, फटाफट से आंसर दे दीजिए। क्वेश्चन कह रहा है, अब देखो यहाँ पर हमें रिएक्शंस गिवन है H2 plus Cl2
बराबर क्या होगा
और यहाँ पर हमें मिल रहा है 2HCl, तो ये भी एक तरीके से कॉम्बिनेशन रिएक्शन का एक एग्जांपल है। क्या है कॉम्बिनेशन रिएक्शन? क्योंकि दो क्या है इसमें रिएक्टेंट है, सिंगल क्या है प्रोडक्ट है, तो ये एक प्रकार की कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर देखो H के साथ क्या है Cl जुड़ा है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन के ऑप्शन दे रखे हैं, यानी कि हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण हो रहा है या अपचयन हो रहा है। बच्चों Cl का जुड़ना जो है वो क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। क्या होता है? ऑक्सीकरण होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
दो सौ डिवाइडेड बाई
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जब पोटेशियम धातु की जल से क्रिया करवाते हैं तो इसका ऑक्सीकरण होता है। When potassium metal is reacted with water its oxidation takes place, या फिर रिडक्शन टेक्स प्लेस, या फिर रिमेन्स अनअफेक्टेड, या फिर हाइड्रोलाइसिस टेक्स प्लेस। आपको बताना है कि जब हम पोटेशियम की जल से अभिक्रिया करवाते हैं तो आपको याद होगा कि सोडियम और पोटेशियम बहुत ज्यादा रिएक्टिव मेटल होती है, ये बहुत ही फास्ट वाटर के साथ रिएक्शन कर लेती है, इसीलिए सोडियम और पोटेशियम को हम केरोसिन के मिट्टी के तेल में रखते हैं, ठीक है।
सूचकांक क्या होता है?
यस, बिल्कुल रघुवेंद्र का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। रघुवेंद्र बहुत अच्छा बच्चा है, बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं सबके,
जैविक उपज का मतलब बीस प्लस बारह हो, दोनों क्या सेम है,
दिख रहा है, हाँ बिल्कुल। H2 is being oxidise, बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल करेक्ट।
सिंपल सी बात है।
अब इसका आंसर बता दीजिए फटाफट से, फटाफट से इसका आंसर बता दीजिए।
प्रतिशत में होता है, में होगा तो प्रतिशत में करेंगे तो सौ से करेंगे तो नहीं करेंगे उसको नहीं करेंगे
अब यहाँ पर हमें क्या कह रहा है कि पोटेशियम की हम वाटर से रिएक्शन करवाते हैं, पोटेशियम की हम वाटर से रिएक्शन करवाते हैं तो क्या प्राप्त होता है? पोटेशियम की वाटर से रिएक्शन करवाने पर हमें प्राप्त होता है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और साथ में हमें क्या प्राप्त होता है? साथ में हमें प्राप्त होती है हाइड्रोजन गैस। क्या प्राप्त होती है? Hydrogen gas. तो यहाँ पर पोटेशियम जो है, पोटेशियम जो है जीरो से किसमें आता है? प्लस वन में आता है, यानी कि ये ऑक्सीडेशन स्टेट इंक्रीज होता है, यानी कि इसका क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। क्लियर?
दाने की
तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा?
दाने की
घबराने की बात नहीं है मोनिका जी, आ, मैं जैसा कि बार बार बोल रही हूँ क्वेश्चंस यहीं से आने वाले हैं। यदि फिजिक्स थोड़ी आपके लिए टफ पड़ती हो तो पिछली दो तीन क्लास से देख लेना। तो oxidation takes place, very good, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑक्सीडेशन टेक्स प्लेस, यहाँ पर फर्स्ट जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन,
सत्तर किलोग्राम
जब लोहे में जंग लगती है तो उसका भार, जब लोहे में जंग लगती है, जब रशिया और यूक्रेन में जंग होती है तब क्या होता है?
तो बताओ
दिमाग पर प्रेशर बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? तो भार बढ़ेगा, यहाँ पर क्या होगा? उसका भार जो है वो बढ़ जाता है। क्लियर? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑल द बेस्ट. जिसका भी कल एग्जाम है ऑल द बेस्ट बच्चों, अच्छे से करके आना पेपर को, पेपर आसान ही आएगा, पेपर टफ नहीं आएगा, ठीक है।
क्या होता है? अट्ठाईस
तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जंग लड़ने पर भार हमेशा क्या होता है? बढ़ता है। वैसे लोहे में जंग लग जाती है तो क्या होता है? वेट जो है वो इंक्रीज हो जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है। हालांकि ये थ्योरेटिकल जैसा आपको लग रहा होगा, लेकिन ये न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन हमारा है कि यदि दो द्रव्यमान के बीच की दूरी दो गुनी कर दी जाए तो उनके बीच गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा? आपसे कह रहे हैं कि if the distance between two masses is doubled the gravitational attraction between them. दो मास है,
प्लस इसमें क्या होता है?
आपको यहाँ पर मास m1 मास m2
अब देखो
और इनके बीच का डिस्टेंस जो है वो हम मानते हैं d है।
तो हम कैसे
अब d को हम क्या करते हैं? डबल कर दे, यानी कि अब d को हम बढ़ा दें, यानी कि m1 और m2,
अपने को मालूम है कि उसने क्या देखा?
यानी कि हम यहाँ पर क्या कर दे, डिस्टेंस को हम 2d कर दे, क्या कर दे, 2d कर दे, ठीक है।
जैविक उपज का मतलब क्या होता है? जैविक
तब यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स तो आपको पता है कि F ग्रेविटेशनल जो है वो क्या होता है, G m1 m2 upon क्या होता है, d स्क्वायर होता है।
दाना
आप यदि इसको क्या करोगे, डबल करोगे, तो यहाँ पर इसका क्या होगा, G m1 m2 upon two D का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू डी का स्क्वायर यानी कि क्या आ जाएगा, G m one m two, G m one m two upon क्या हो जाएगा, फोर डी स्क्वायर हो जाएगा।
उसमें भूसा होता है। और बात करते हैं उसमें दाने की उपज अपने पास में देखो यहाँ पर भूसे की उपज हो रखी है,
यस, बिल्कुल करेक्ट आंसर अब आ रहा है, रिड्यूस टू क्वार्टर। तो यहाँ पर हमारा जो है आंसर आएगा बच्चों, एफ डैश जो है वो क्या आ जाएगा, one upon four F G, क्या आ जाएगा, one upon four F G आ जाएगा।
भूसे की उपज दे रखी
तो दो गुना नहीं होगा, चार गुना नहीं होगा, आधा भी नहीं होगा, करेक्ट आंसर क्या होगा, एक चौथाई रह जाएगा, is reduce to a quarter. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, fourth is our correct answer.
और उसमें से अगर बात करें भूसे की उपज तो वहाँ पर 30 किलोग्राम होता है, तो अपन कह सकते हैं कि जो टोटल 70 किलोग्राम है, मतलब उसमें
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन है बच्चों आपके सामने, क्वेश्चन है कि निर्वात में एक दूसरे से एक मीटर की दूरी पर स्थित दो एक किलोग्राम के द्रव्यमानों के बीच लगने वाला गुरुत्वीय बल होगा। The gravitational force between two stones of mass 1 KG, mass 1 KG each separated by a distance of 1 metre in vacuum is. आपको वैक्यूम में दो मास दे रखे हैं, प्रत्येक मास जो है वो 1 केजी का है, डिस्टेंस 1 मीटर का है। देन आपको बताना है कि उन दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू क्या होगी, क्या होगी। फटाफट बता दो, फटाफट आंसर आ जाना चाहिए आप लोगों के।
तो कितना दाना दाना किलोग्राम है, मान लो 70 है तो यहाँ पर 40 होगा, तभी तो 70 होगी, 48 प्लस 30 होगा, क्या होगा?
ऑल द बेस्ट सभी को, जिसका भी एग्जाम है उनको ऑल द बेस्ट। आंसर्स देने की कोशिश कीजिए, मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए सॉल्व कर देती हूँ। हमारा ग्रेविटेशनल फोर्स जो है ये क्या होता है, ये होता है G M one M two upon R square. G की वैल्यू, जी क्या है, यूनिवर्सल कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू हमें याद रखनी है, एग्जामिनर नहीं देगा, ठीक है। इसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square upon kilogram square. क्या होती है ये, कैसे निकाली मैंने, इसी सूत्र से निकाली, newton into metre square upon क्या हो जाएगा, किलोग्राम का स्क्वायर। क्लियर। और यहाँ पर एम वन दे रखा है वन के जी, एम वन जो है वो वन के जी, M two is also one K जी और आर गिवन है 1 मीटर। बस वैल्यू पुट करनी है, F G is equal to six point six seven into ten to power minus eleven into one into one upon R भी कितना है 1 का स्क्वायर। तो ये सब 1 1 हो जाएगा, तो हमारा करेक्ट आंसर जो वो जी के इक्वल हो जाएगा, यानी कि एफ जी जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, जी के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा, सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन,
जैसे आपको एक एग्जांपल देता हूँ,
क्वेश्चन है कि उपग्रह में भारहीनता का कारण है, reason of weightlessness in a satellite is. आपको किसी भी सैटेलाइट पर बिल्कुल भारहीनता लगती है, ऐसा किस वजह से होता है? ऑप्शन पहला है जीरो ग्रेविटी, ऑप्शन सेकंड है सेंटर ऑफ मास द्रव्यमान केंद्र के कारण, ऑप्शन थर्ड है उपग्रह की सतह द्वारा शून्य प्रतिक्रिया बल, zero reaction force by satellite surface, fourth है नन ऑफ दिस, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या होगा आंसर?
आपसे कोई रिलेशन बनाए गए, इसमें कोई समस्या नहीं है।
अच्छा ma'am small G and capital G में रिलेशन बता दीजिए। बिल्कुल मैं बता दूंगी, पहले इसका आंसर दीजिए फिर मैं बता दूंगी, ठीक है। क्लास बच्चे 9 बजे तक होगी अपनी, ठीक है।
30 किलोग्राम
हाँ पहले इसका आंसर दीजिए, फिर ट्रू फैक्ट वालों को मैं इसका जो है जवाब दे दूंगी, ठीक है।
ये भी का मतलब यहाँ
फटाफट बता दो करेक्ट आंसर इसका।
दाना
बिल्कुल करेक्ट आ रहा है, जिसने भी सी आंसर दिया है बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर कि यदि यहाँ पर ज़ीरो रिएक्शन फोर्स लगेगा, यानी कि कोई बल ही नहीं लगेगा, वापस रिएक्शन फोर्स नहीं लगेगा, तो क्या होगा, केवल क्रिया बल ही लगेगा, यानी भारहीनता लगेगी, ठीक है। ज़ीरो भार जो है वो हमें फील होगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। हाँ, अब कह रहे हैं कि यहाँ पर जी एंड जी में क्या रिलेशन है,
यहाँ पर कितना लगा हो गया?
तो हमारे पास एफ जी की वैल्यू तो क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स,
हो जाएँगे
गुरुत्वाकर्षण बल जो है ये तो क्या होता है आपको पता ही है, G M one M two upon R square, ये तो आप सबका क्लियर ही होगा I think.
हो गया आराम। ऐसे सोचो आज अपन ने पढ़ा
अब आपको याद होगा F is equal to क्या होता है, एम ए होता कि नहीं होता है, एम ए होता कि नहीं होता है, तो एम ए की जगह मैं क्या कर दूं, एफ बराबर एम ए की जगह हमें यदि ग्रेविटेशनल यहाँ पर एक्सेलरेशन दे रखा है तो हम ए की जगह क्या रखते हैं, जी रखते हैं। तो अब इसमें से आप बच्चों यहाँ पर क्या कर दो, यहाँ पर एक द्रव्यमान को हटा दो, एक द्रव्यमान को हटा दो, यहाँ पर इस द्रव्यमान को हटा दो, तो आपके पास क्या आ जाएगा, जी का मान आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास जो है जी का मान क्या आता है, जी का मान आता है जी, जिस भी, जिस भी प्लेनेट पर हम ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन निकाल रहे हैं उसका ये मास है, ठीक है, अपॉन क्या हो जाएगा, अपॉन आर स्क्वायर हो जाएगा, ये उसकी क्या है, रेडियस है, ये उसकी क्या है, रेडियस है, ठीक है।
इसमें कम होता है। तपास में भी पूछ लेते हैं।
तो small G and capital G में इस तरीके का रिलेशन होता है।
इस प्रकार का सीड कॉटन हो गया, कॉटन सीड हो गया, ये भी पूछ लेते हैं।
हाँ बिल्कुल, ये वाली सिचुएशन जो है वेटलेसनेस की सिचुएशन जो है वो लिफ्ट में भी होती है। जब लिफ्ट जो है, लिफ्ट की केबल टूट जाए तब हमें क्या फील होता है, तब हमें भारहीनता महसूस होती है, ठीक है, तब हमें भारहीनता महसूस होती है।
दो ही तरीके रहेंगे।
तो यहाँ पर समझ में आ गया ट्रू फैक्ट वालों को, यहाँ पर रिलेशन होता है G is equal to G M, G M upon R square.
शानदार क्वेश्चन बनाया
तो जी तो आपको पता है यूनिवर्सल कांस्टेंट, और एम क्या है, mass of planet, mass of planet है, जिस प्लेनेट पर हम जी की बात करेंगे उसका मास है, और आर जो है बच्चों वो क्या है, रेडियस ऑफ प्लेनेट, क्या है, radius of planet,
जाएँगे कल अपन बात करते हैं, ये तय करते हैं।
radius of planet, clear. Okay Pushpa, Pushpa झुकेगा नहीं, बिल्कुल पुष्पा कह रहे कि मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ, तो अच्छी बात है ना, पुष्पा का पेपर तो वैसे भी कैसे बिगड़ सकता है, अच्छा ही होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सी, क्या हो जाएगा, सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि चंद्रमा की त्रिज्या, चंद्रमा की त्रिज्या पृथ्वी की त्रिज्या का एक बटा चार भाग है और इसका द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा अस्सी भाग है। यदि पृथ्वी के तल पर गुरुत्वीय त्वरण जी है तो चंद्रमा के तल पर इसका जी का मान कितना होगा। अब जो ये, जिन्होंने मेरे से फॉर्मूला पूछा था ना, G is equal to G M upon R square, वो यहाँ पर अप्लाई होगा, ठीक है। देन हमारा आंसर आएगा, देन हमारा आंसर आएगा, फटाफट से बता दो।
देखिए यहाँ पर हमें क्या कह रहा है कि चंद्रमा की त्रिज्या यानी कि रेडियस ऑफ मून जो है वो क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या का यानी कि one upon four radius of क्या है, अर्थ है। फिर कह रहे हैं कि मास, इसका द्रव्यमान यानी कि मास ऑन मून जो है वो पृथ्वी के द्रव्यमान का एक बटा अस्सी भाग यानी कि एक बटा अस्सी और मास ऑफ क्या हो जाएगा, अर्थ हो जाएगा, ठीक है। और पृथ्वी के तल पर गुरुत्वीय त्वरण, पृथ्वी के तल पर गुरुत्वीय त्वरण जो है इसका मान कितना है, जीई है। क्या है, जीई जो है इसकी वैल्यू है। तो आपको बताना है कि चंद्रमा के तल पर इसका मान कितना होगा, चंद्रमा के तल पर इसका मान कितना होगा, तो क्या होगा करेक्ट आंसर इसका? ऑप्शन पहला है जी अपॉन फोर, ऑप्शन सेकंड है जी अपॉन फाइव, ऑप्शन सी है जी अपॉन सिक्स, ऑप्शन फोर है जी अपॉन एट। कोई नहीं बता रहा है, हाँ कोई नहीं बता रहा है, पढ़ते तो आप लोग हो नहीं तो कौन बताएगा।
पुष्पा। विजय
<laughs> यस, तो आंसर नहीं दे रहे क्या आप लोग, मेरे को बताना पड़ेगा क्या? आप देखिए यहाँ पर आपको पता है कि जी क्या होता है, जी क्या होता है, G M upon R square होता है कि नहीं होता है, होता है ना। तो जी हमें निकालना है मून पर, जी तो कांस्टेंट है, एम कितना है, एम यहाँ पर मून पर दे रखा है वन अपॉन एटी एम ई, क्या दे रखा है, one upon eighty M E, one upon eighty M E हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपॉन आर स्क्वायर करना है, आर कितना दे रखा है आपको, आर दे रखा है, आपको आर दे रखा है वन अपॉन फोर, तो मैं यहाँ पर क्या करूंगी, one upon four, one upon four ऊपर आ जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, आर ही हो जाएगा। बच्चों मैं यहाँ पर थोड़ा सिस्टमेटिक लिख देती हूँ आप लोगों के लिए। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है जी एम निकालना है, जी कांस्टेंट है, आ, हमें मास रखना है, तो मास जो है वो कितना है वन अपॉन एटी, यानी कि मैं ऐसे लिख दूं एटी एम ई, और आर का मान जो है वो क्या है one upon four, one upon four इसका क्या है स्क्वायर है, और क्या आ जाएगा आर ही है, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे ना तो हमारे पास आएगा चार चौक सोलह, सोलह अपॉन अस्सी, और यहाँ पर हमारे पास ये बिल्कुल जी एम ई अपॉन क्या हो जाएगा आर ई हो जाएगा, आर ई का स्क्वायर हो जाएगा। तो सॉरी अठारह नहीं होगा अस्सी होगा, है ना। तो सोलह पंजे अस्सी, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा जी एम जो है वो क्या आ जाएगा वन अपॉन फाइव, और ये किसके बराबर है, ये पूरी की पूरी वैल्यू जो है वो जी के बराबर है, यानी कि क्या आ जाएगा जी अपॉन फाइव, क्या आ जाएगा जी अपॉन फाइव। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड, ठीक है, क्या हो जाएगा सेकंड। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है कि किसी प्रक्षेपक का पृथ्वी से पलायन वेग कितना होगा लगभग, the escape velocity of a projectile from the earth is approximately. आपको बताना कि पलायन वेग कितना होता है, ये फिक्स होता है इसलिए आपको वैल्यू जो है वो याद रखनी है, ठीक है। एस्केप वेलोसिटी की मैं बात करूं, एस्केप वेलोसिटी, एस्केप वेलोसिटी, पलायन वेग, पलायन वेग। पलायन वेग वह वेग होता है जिससे, जिस वेग से हम वस्तु को फेंके और पृथ्वी डायरेक्ट अंतरिक्ष को पार कर जाए और वापस नहीं लौट कर आए। तो या तो आपके मोबाइल को इस वेग से फेंके या फिर आप नहीं पढ़ो तो फिर आपको इस वेग से फेंक दे तो आप अंतरिक्ष ही पार कर जाओगे, ठीक है, वापस धरती पर नहीं लौट पाओगे, तो आपकी सारी ख्वाहिशें आधी रह जाएगी, आधी अधूरी रह जाएगी, ठीक है। यस, करेक्ट आंसर आ रहा है, बिल्कुल आंसर हो जाएगा हमारा 11.2। देखो यहाँ पर 11.2 मीटर पर सेकंड भी है, लेकिन ये हमारा करेक्ट आंसर नहीं है। हमारा करेक्ट आंसर हो गया 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। क्या होगा? 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड, यानी कि यदि हम किसी वस्तु को एक सेकंड में 11.2 किलोमीटर की दूरी तय करवा दे, यानी कि 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग से हम यदि फेंके तो वस्तु वापस लौट कर नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी। इसी को हम क्या बोलते हैं? एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड। कौन सा हो जाएगा? थर्ड। फिर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है और आप लोगों के ऐसी उम्मीद है कि गलत आंसर आएँगे। क्वेश्चन है कि एक तार की प्रतिरोधकता, the resistivity of a wire, resistivity किस पे डिपेंड होती है? पहला ऑप्शन है तार की लंबाई के साथ बढ़ती है, increase with the length of the wire. Option second है तार के अनुप्रस्थ परिच्छेद के साथ घटती है, यानी कि decreases with the area of cross section. Option C है तार की लंबाई के साथ घटती है तथा उसके अनुप्रस्थ क्षेत्रफल के साथ बढ़ती है, decreases with the length and increases with the cross section of wire. उपरोक्त में से कोई भी कथन सत्य नहीं है, none of this above statement is correct. तो क्या होगा करेक्ट आंसर? <laughs> इंटरनेट का उससे क्या लेना देना है यार, इंटरनेट तो हमारे जीबीपीएस में चलता है ना, गीगाबाइट पर सेकंड पे चलता है, वो किलोमीटर प्रति सेकंड में थोड़ी चलता है। कहाँ चला गया यार बेटा? ऑल द बेस्ट, जिसका भी कल एग्जाम है बच्चों, पेपर अच्छा करके आना, ठीक है। और क्वेश्चंस जो है वो आप लोग बताना, फिर हम डिस्कस करेंगे। देखो मैं आपको बता देती हूँ रेजिस्टिविटी, हम रेजिस्टिविटी की बात करें, रेजिस्टिविटी की मैं बात करूं तो रेजिस्टिविटी जो है ये डिपेंड होती है टेम्परेचर पर। किस पर डिपेंड होती है? टेम्परेचर पर डिपेंड होती है, और ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती है, नेचर ऑफ द मैटर पर डिपेंड करती है। ये ना तो लंबाई, ना मोटाई, ना क्रॉस सेक्शन, ना लेंथ किसी पे डिपेंड करती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्थ। कौन सा हो जाएगा? D is correct answer, D जो है वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है और इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं लगातार एग्जाम में, है ना, तो आप लोगों के आंसर्स आने चाहिए। क्वेश्चन है 100 सेंटीमीटर लंबे और 2 मिलीमीटर व्यास के तार का प्रतिरोध 0.7 ओम है, तो तार के पदार्थ की प्रतिरोधकता होगी। A wire 100 centimeter long and 2 millimeter diameter has a resistance of 0.7 ohm. The electrical resistivity Of the material is, तो आपको एक सूत्र पता रखना है, आर जो है is equal to rho L upon A होता है, होता कि नहीं होता है? होता है। तो रो हमें निकालना है तो हमारा सूत्र हो जाएगा आर ए अपॉन एल। ये हमें सूत्र लगाना है। अब हम देखते हैं कि हमें क्या क्या दिया हुआ है। हमें लेंथ दी हुई है, लेंथ दी हुई है 100 सेंटीमीटर। अब देखो यहाँ पर आंसर जो है वो मीटर में आ रहा है, इसका मतलब इसको मीटर में बदलना पड़ेगा, यानी कि 100 इंटू सेंटीमीटर को मीटर में बदलते हैं तो क्या आ जाता है, 10 की घात माइनस दो आ जाता है। फिर हमें दे रखा है व्यास, हमें दे रखा है डायमीटर, डायमीटर कितना दे रखा है, 2 मिलीमीटर होगा, यानी कि two into ten power minus three metre होगा। और हमें आर निकालना है तो आर क्या हो जाएगा, डी बाई टू हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, two into ten power minus three upon two. तो हमारी आर जो है उसकी वैल्यू आ जाएगी ten power minus three M. Clear. फिर आपको प्रतिरोध दे रखा है, आर की वैल्यू गिवन है point seven ohm, point seven ohm. तो आंसर्स निकाल लो फटाफट से। लेंथ बढ़ेगा तो हीट तो बढ़ेगा है वायर में। अरे यार हीट मतलब लेंथ बढ़ेगा तो हीट बढ़ेगा का क्या रिलेशन है? यहाँ पर रेजिस्टिविटी पूछा है आपसे, ना कि ये पूछा है कि लेंथ बढ़ने पर हीट का क्या इफेक्ट होता है। क्लियर। पदार्थ मोटा होगा तभी वो यदि हीट कंडक्टिविटी शो करता है तो वो एब्जॉर्ब करेगा, और यदि उसकी लेंथ में है तभी भी वो हीट एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है ना। हाँ मैम, मतलब मैम को फेंकना है, बहुत बढ़िया बच्चों, मैं अपना मोबाइल फेंक दूँगी, ठीक है। हाँ एमबीपीएस में भी चलता है, पहले एमबीपीएस में चलते थे क्योंकि बहुत कम नेट स्पीड आती थी। अब तो आपको पता है कि एक सेकंड में एक जीबी की मूवी डाउनलोड हो जाती है, दो सेकंड में दो जीबी की, यानी कि डेटा जो है अब गीगाबाइट में आने लगे ना, जीबीपीएस में आने लगे। तो यहाँ पर हम वैल्यू रख देते हैं, रो इक्वल टू are की वैल्यू कितनी है, पॉइंट सेवन है, इंटू एल कितना है, एल कितना है यहाँ पर, एल हमें दिया हुआ है, यहाँ पर एल हमने मीटर में निकाला तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये फाइनली वन मीटर आ जाएगा, वन मीटर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा अपॉन। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ए आएगा और ए हमारा क्या होगा, पाई आर स्क्वायर आएगा, पाई आर स्क्वायर आएगा। तो यहाँ पर देखिए point seven, point seven into one upon pi क्या होता है, बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात होता है, अपॉन क्या होता है, आर स्क्वायर, और आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू हमारे पास है ten to power minus three, ten to power minus three, और इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। हमारे पास आएगा, हमारे पास आएगा यहाँ पर point seven into seven upon, upon twenty two, twenty two into ten to power minus six, क्या आएगा, ten to power minus six. अब इसको सॉल्व करेंगे ना तो आप लोगों के पास आंसर आ जाएगा, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो आप लोगों के आंसर आ जाएगा।
सॉरी सोहनलाल जी, मैं ये नहीं कह रही कि रेजिस्टेंस जो है वो doesn't depend on length and cross section, मैं ये बोल रही हूँ कि resistivity doesn't depend on length and cross section area, ठीक है। मैं रेजिस्टिविटी की बात कर रही हूँ, मैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की बात कर रही हूँ, क्लियर? बच्चों आपको कंफ्यूजन क्यों हो रहा है? मैं यहाँ पर रेजिस्टिविटी की बात कर रही हूँ, ना कि मैं रेजिस्टेंस की बात कर रही हूँ। ध्यान से सुन लो, resistance depends on length and cross section of area, ठीक है। लेकिन मैं यदि बात करूं रेजिस्टिविटी की तो ये किस पे डिपेंड करती है? ओनली टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, इसके अलावा नेचर ऑफ मटेरियल पर ये डिपेंड करती है, क्लियर? तो I think जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा हमारा। इसका आंसर आप लोग निकाल लेना, यहाँ पर आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। आंसर जो आएगा वो ओम इंटू मीटर में आएगा, ओम इंटू मीटर में आएगा, ठीक है। सॉल्यूशन कर लेना, इसका आंसर आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप देखो यहाँ पर जो मैंने एक्सप्लेन किया ना, अरे वो क्या पूछ रहा है उस, आप असिस्टेंट हो क्या उसके, असिस्टेंट हो क्या? हाँ कुछ भी मतलब। क्वेश्चन है कि किसी धातु का विशिष्ट प्रतिरोध, किसी धातु का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है द स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। बच्चों स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को ही हम क्या बोलते हैं? रेजिस्टिविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेजिस्टिविटी बोलते हैं। तो अब आपकी चीज क्लियर हो जाएगी, ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम के अंदर। पहला है टेम्परेचर पर, सेकंड है प्रेशर पर, थर्ड है कि लंबाई चौड़ाई और मोटाई पर, या फिर चौथा है बच्चों आरोपित चुंबकीय क्षेत्र पर, अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा टेम्परेचर पर। क्या हो जाएगा? टेम्परेचर पर। फर्स्ट जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक धातु के चालक में पांच एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो कूलाम के मात्रक में प्रति मिनट में प्रवाहित आवेश कितना होगा? यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, एक धातु के चालक में पांच एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, यानी कि आई की वैल्यू हमें गिवन है फाइव एम्पियर है। कूलाम में आपको क्या निकालना है? आवेश निकालना है। आपको प्रति मिनट निकालना है, यानी कि एक मिनट में निकालना है। तो आपको पता है कि मिनट में कितने होते हैं, साठ सेकंड होते हैं, और हम मात्रक में से सेकंड में लेते हैं। तो यहाँ पर क्यू क्या होता है? क्यू होता है I T, आई की वैल्यू कितना है? फाइव है। टी की वैल्यू कितना है? टी की वैल्यू है सिक्सटी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री हंड्रेड कुलाम। क्या आ जाएगा? थ्री हंड्रेड कुलाम हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर किसी के भी नहीं आ रहे हैं, बातचीत चल रही है आपस में, कोई बात नहीं, लगातार चलने दो इसी तरीके से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी तार का प्रतिरोध आर है, यदि तार की लंबाई खींचकर दो गुनी कर दी जाए तो प्रतिरोध क्या होगा? कह रहा है कि कोई वायर है उसका प्रतिरोध आर है, और इसकी लेंथ कितनी है बच्चों, पहले एल थी, अब दूसरी सिचुएशन में क्या हो रहा है कि ये लेंथ को क्या कर रहा है, डबल कर रहा है, ठीक है। लेंथ को क्या कर रहा है, डबल कर रहा है। जब लेंथ को डबल करते हैं तो आ, आपको पता है कि तार पहले मोटा था, पतला हो जाएगा, तो लेंथ डबल होगी तो <clears throat> area of cross section जो है वो क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, यानी कि ये कितना हो जाएगा, ए बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब प्रतिरोध कितना होगा, अब प्रतिरोध कितना होगा आपको पता है, rho L upon A, rho L कितना है, टू एल, डबल कर दिया, और यहाँ पर आधा हो गया हमारा ए बाई टू, तो हमारे पास आएगा four rho L upon A, और ये किसके बराबर है, आर के बराबर है। तो हमारा आर डैश जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, हमारा आर डैश जो है ये किसके बराबर हो जाएगा, फोर आर के बराबर हो जाएगा। इसका रेजिस्टेंस जो है ये फोर टाइम क्या हो जाएगा, आर अपॉन फोर नहीं होगा रे, आर अपॉन फोर नहीं होगा, फोर आर होगा, ठीक है। अरे एल बाई, बच्चा देख यहाँ पर लंबाई डबल की है तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है वो हाफ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो two L upon A by two, तो टू इंटू टू फोर हो जाएगा, rho L upon A, rho L upon A अपना क्या है, आर है, तो आंसर हो जाएगा फोर आर. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड, क्या हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन आया है लेवल का, वास्तव में क्वेश्चन है प्यारे बच्चों हमारा, सारे वीडियोस देखना है तो ROYAL INSTITUTE OF COMPETITION का जो चैनल है यूट्यूब चैनल, उस पर आप सर्च करना, मेरी सारी की सारी क्लासेस मिल जाएगी। आज 44 नंबर की क्लास है यूट्यूब पर, ठीक है, तो आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी। आप एक बार प्लेलिस्ट में देखना, वहाँ पर वन टू थ्री डाल रखे होंगे, T-1 टेक्नीशियन साइंस करके आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। फिर देखिए, हाँ क्वेश्चन अच्छा है, निम्न चित्र में ए और बी के बीच में देखो, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, I think मैं वापस से क्लियर कर देती हूँ। यहाँ पर भी यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर ए बना हुआ है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू पांच ओम है, यहाँ पर दूसरा रेजिस्टेंस है और इसकी वैल्यू भी पांच ओम है, यहाँ पर बिंदु बी है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, इसकी वैल्यू पांच ओम है, यहाँ पर बिंदु सी है और यहाँ पर दो वोल्ट की बैटरी लगा रखी है और यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जोड़ रखा है, ये फाइव ओम का है, और यहाँ पर भी एक रेजिस्टेंस है, ये भी फाइव ओम का है, यहाँ पर बिंदु डी बना रखा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस फाइव ओम का है। अब दिखाई दे रहा होगा I think. अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि the potential difference between points A and B, तो आपको जो है, आपको जो है ए और बी के बीच में क्या निकालना है, आपको ए और बी के बीच में क्या निकालना है, पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। क्या निकालना है, पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। समझ में आया कि नहीं आया क्वेश्चन? मुरारी शर्मा जी एक बार, अ, वीडियो को रिपीट करके देख लेना, समझ में आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब देखिए बच्चों, मैं इसको ऐसे भी बना सकती हूँ, मैं इसको ऐसे भी बना सकती हूँ। अब देखिए आपको पता है कि ये ए और सी जो है, ये ए जो है, ए और सी जो है, ये इन तीनों, ये तीनों जो है बच्चों, मैं यदि बात करूं ए और सी, तो ये जो पांच पांच ओम के प्रतिरोध है ना, ये पांच पांच ओम के प्रतिरोध है, ये इसके क्या है बच्चों, पैरेलल में है कि नहीं है, इसके समानांतर क्रम में है कि नहीं है, इसके समानांतर क्रम में है।
इसी तरीके से यदि मैं बात करूं यहाँ पर ए डी और यहाँ पर मैं एस सी, तो यहाँ पर भी ये जो पांच ओम के प्रतिरोध है, पांच ओम के प्रतिरोध है बच्चों, ये इसके क्या है, पैरेलल क्रम में है कि नहीं है, और यहाँ पर बैटरी क्या है, दो वोल्ट की है। तो आपको याद होगा कि पैरेलल क्रम में जो प्रतिरोध होते हैं, पैरेलल में जो प्रतिरोध होते हैं उन पर वोल्टेज क्या होता है, सेम होता है। वोल्टेज जो है वो कितना होता है, सेम होता है। वोल्टेज सेम होता है, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि बच्चों ये इन तीनों का जो टोटल प्रतिरोध होगा उन उनमें जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, एक जैसा होगा। यानी कि मैं बात करूं तो ये तीनों किसमें जुड़े हुए हैं, ये तीनों किसमें जुड़े हुए हैं बच्चों, ये तीनों जुड़े हुए हैं श्रेणी क्रम में। ये तीनों जो है ये किसमें जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं। तो टोटल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, पंद्रह ओम हो जाएगा, और इस पर वोल्टेज कितना है, दो वोल्ट है। कितना है, दो वोल्ट है। हमें क्या पूछा है यहाँ पर, हमें ए और बी के बीच में यानी कि दस प्रतिरोध में हमें पूछा है, तो यानी कि पंद्रह वोल्ट, पंद्रह ओम जो है इस पर वोल्टेज कितना है बच्चों, दो है। हमें दस ओम पर निकालना है, दस ओम पर निकालना है तो क्या हो जाएगा, दो बटे पंद्रह इंटू क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। तो यहाँ पर बीस अपॉन पंद्रह, बीस अपॉन पंद्रह, तो पांच चौक बीस और पांच तेरी पंद्रह, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों यहाँ पर फोर अपॉन थ्री। क्या हो जाएगा, फोर अपॉन थ्री, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा, सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बच्चों एक बार जिससे नहीं हो रहा है प्लीज एक बार वापस से क्वेश्चन देख ले, आ जाएगा। फिर आगे वाला भी अच्छा क्वेश्चन है, दी गई आकृति में ए और बी बिंदु के बीच में प्रभावी प्रतिरोध होगा। आपको देखो यहाँ पर ए और बी दे रखे हैं, इसके बीच में प्रभावी प्रतिरोध बताना है, तो मैं यहाँ पर डायग्राम बना देती हूँ वापस से। यहाँ पर ए है, यहाँ पर तीन ओम का प्रतिरोध है, यहाँ पर डी बिंदु है, और यहाँ पर फिर से बच्चों तीन ओम का प्रतिरोध है, और यहाँ पर बिंदु सी है, और यहाँ पर भी एक प्रतिरोध जोड़ रखा है, और ये कितना ओम का है, सिक्स ओम का है, और यहाँ पर जो है बच्चों तीन ओम का प्रतिरोध है, और यहाँ पर जो है बिंदु बी है, और यहाँ पर एक प्रतिरोध है, वो भी कितना ओम का है, तीन ओम का है। ठीक है, आप देखिए बहुत ही आसान है, आपको याद होगा कि हमें यहाँ ए और बी के बीच में निकालना है टोटल प्रतिरोध। ठीक है, तीन ओम का यहाँ पर पहले से है। आपको पता होगा कि ये ये और ये वाले दोनों, ये वाला और ये वाला दोनों किसमें जुड़े हुए हैं, ये और ये दोनों किसमें जुड़े हैं बच्चों, ये टोटल जुड़े हैं श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में। तो टोटल प्रतिरोध क्या हो जाएगा, टोटल प्रतिरोध हमारा हो जाएगा तीन और तीन कितना हो जाएगा, सिक्स ओम हो जाएगा। ठीक है, सिक्स ओम हो जाएगा। ये दोनों जो प्रतिरोध है ना, ये दोनों श्रेणी क्रम में है। श्रेणी क्रम में हम क्या करते हैं, R one plus R two करते हैं, R one plus R two करते हैं, तो टोटल थ्री और थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब ये वाला जो सिक्स है बच्चों, ये वाला जो सिक्स है, देखो यहाँ पर क्या हो गया, ये इसका टोटल प्रतिरोध कितना हो जाएगा, सिक्स ओम। अब ये जुड़ा हुआ है इसके किसके समानांतर क्रम में, किसमें जुड़ा हुआ है, समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ है। तो आपको पता है कि समानांतर क्रम में जुड़ा हुआ तो क्या होगा, one upon six plus one upon six, तो सिक्स अप टू अपॉन सिक्स हो जाएगा। यानी कि हमें यदि आर की मान निकालूंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पर जब इन दोनों का हम निकालेंगे तो यहाँ पर हमारा जो तुल्य प्रतिरोध वो कितना आ जाएगा, थ्री ओम आ जाएगा। कितना आ जाएगा, थ्री ओम आ जाएगा।
थ्री ओम आ गया। अब यहाँ पर ये वाला जो यहाँ पर इन दोनों का मिलाकर थ्री ओम है और ये किसमें जुड़ा बच्चों, श्रेणी क्रम में जुड़ा है, तो थ्री और थ्री कितना हो जाएगा, यहाँ पर पहले इन दोनों का सिक्स आया, फिर इसका इसके साथ में कितना आया बच्चों, इसका इसके साथ में थ्री ओम आया, फिर ये वापस से श्रेणी क्रम में जुड़ा है तो थ्री और थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, थ्री और थ्री कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब आपको याद होगा हमारा डायग्राम इस तरीके का बनेगा कि बिंदु ए है, यहाँ पर टोटल प्रतिरोध हमारे पास सिक्स ओम है, यहाँ पर बिंदु बी है, यहाँ पर दूसरा प्रतिरोध है और इसका मान कितना है, इसका मान है बच्चों तीन ओम, और दोनों किसमें जुड़े हैं, यहाँ पर ये दोनों समानांतर समानांतर क्रम में जुड़े हुए, पैरेलल क्रम में जुड़े हैं, तो हमारा वन अपॉन आर टोटल जो होगा वो क्या होगा, one upon six plus one upon three. यहाँ पर हम जब सिक्स कॉमन लेंगे तो क्या आएगा, वन प्लस टू यानी कि थ्री बाई सिक्स, तो यहाँ पर हमारा आर टोटल जो है वो क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा बच्चों टू ओम। क्या आ जाएगा, टू ओम जो है ये बहुत बढ़िया, यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है बच्चों के, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड, कौन सा हो जाएगा, सेकंड जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए अच्छा क्वेश्चन है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, फटाफट से कर दीजिए, फटाफट से क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए आप लोग। अब देखो यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि चार प्रतिरोध दिए हुए चित्र में चित्र में जुड़े हुए हैं, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे, नहीं दे रहे हो तो मैं बता देती हूँ। यहाँ पर यहाँ पर ये प्रतिरोध है चार ओम का है, ठीक है, इसके समानांतर क्रम में बच्चों चार ओम का प्रतिरोध जुड़ा हुआ है, ये इस तरीके से बैटरी से जुड़े हैं, बैटरी की वोल्टेज जो है वो बीस वोल्टेज है। इसी तरीके से दूसरे जो प्रतिरोध है ये जुड़े हुए हैं सिक्स ओम, और ये यहाँ पर जो है ये भी सिक्स ओम है। तो आपको क्या पूछा हुआ है, तो चार ओम तथा सिक्स ओम के प्रतिरोध में क्रमशः विद्युत धारा का मान कितना होगा। तो पहले तो हमें टोटल प्रतिरोध निकालकर हमें क्या निकालना पड़ेगा, धारा निकालनी पड़ेगी। हमें यदि आई का मान निकालना है तो I is equal to क्या होता है, V upon R total. I हमें निकालना है तो V हमें दिया हुआ है, V बीस वोल्टेज, लेकिन आर टोटल हमारे पास नहीं है। तो वैसे मैं आपको बता दूँ कि ये दोनों किसमें जुड़े बच्चों, ये किसमें जुड़े हैं, समानांतर क्रम में जुड़े हैं। तो समानांतर क्रम में जुड़े हुए होने पर समान प्रतिरोध है उसकी वैल्यू आधी हो जाती है, यानी कि यहाँ पर इसकी जो टोटल होगी वो क्या होगी, one upon four plus one upon four, four common लेंगे तो क्या हो जाएगा दो अपॉन टू। तो यहाँ पर वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, टू ओम आ जाएगी। क्या आ जाएगी, टू ओम। इसकी भी आधी हो जाएगी तो इसकी क्या आ जाएगी बच्चों, थ्री ओम। क्या आ जाएगी, थ्री ओम, ठीक है। तो हमारा <clears throat> ये दोनों किसमें आ जाएंगे, श्रेणी क्रम में आ जाएंगे। तो R one plus R two करेंगे तो हमारे पास टू प्लस थ्री यानी कि टोटल प्रतिरोध है वो कितना आ जाएगा, पांच ओम आ जाएगा। कितना आ जाएगा, फाइव ओम आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास आई का मान जो है वो क्या आ जाएगा, बीस अपॉन फाइव। तो आई जो है वो कितनी आ जाएगी, फोर एम्पियर आ जाएगी। क्या आ जाएगी, फोर एम्पियर। आपको पता है इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से बैटरी से जो धारा निकलेगी ये कितनी होगी, ये होगी बच्चों फोर एम्पियर। कितनी होगी, फोर एम्पियर होगी। अब आपको भी पता है कि यदि प्रतिरोध बराबर है तो फोर ओम होने पर देखो यहाँ पर, यहाँ पर भी कितनी जाएगी, यहाँ पर भी बच्चों ये कितनी है देखो, यहाँ पर ये कितनी है, चार एम्पियर है, चार एम्पियर है तो दो एम्पियर यहाँ जाएगी, दो एम्पियर यहाँ जाएगी, ठीक है। वापस यहाँ कितनी हो जाएगी, चार एम्पियर हो जाएगी। अब यहाँ पर भी ये बच्चों ये यहाँ पर कितनी जाएगी, यहाँ पर भी दो एम्पियर जाएगी, यहाँ पर भी दो एम्पियर जाएगी, क्योंकि प्रतिरोध बराबर है तो धारा भी क्या होगी, बराबर जाएगी, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कि चार ओम तथा छह ओम दोनों में कितनी धारा जाएगी, यहाँ पर भी चार चार दो दो एम्पियर जाएगी और छह वाले में भी कितनी जाएगी, दो दो एम्पियर जाएगी। तो दो और चार नहीं, एक और दो नहीं, एक और एक नहीं, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दो एम्पियर और दो एम्पियर, ठीक है। तो फोर्थ जो है ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्थ जो है ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। क्लियर। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर जिसको समझ में नहीं आ रहा प्लीज बैक करके वीडियो को एक बार रिकॉर्डेड फॉर्म में वापस से देख ले। फिर एक निम्न परिपथ में धारा आई का मान होगा। परिपथ क्या बना रखा मैं बता देती हूँ। बैटरी है थ्री वोल्ट की, यहाँ से धारा निकल रही है आई, यहाँ पर एक प्रतिरोध है आर वन जिसका मान दो ओम है, और यहाँ पर बच्चों are to है, are to का मान भी दो ओम है। यहाँ पर एक और प्रतिरोध है आर थ्री, इसकी वैल्यू भी कितनी है, दो ओम है। और यहाँ पर क्या है, आर फोर है, आर फोर की वैल्यू कितनी है, वो भी दो ओम है। और यहाँ पर ये वापस जुड़ रहे हैं और यहाँ पर बैटरी से जुड़ रहे हैं। आपको बताइए तीनों जो प्रतिरोध है, मैं यदि आर टोटल की बात करूँ तो आर टोटल जो है वो are to, are three और आर फोर तो किसमें जुड़े हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है। <clears throat> फिर देखिए are to, are to की मान कितना है, दो है, आर थ्री का मान भी दो है, आर फोर का मान भी दो है, तो आर टोटल कितना हो जाएगा, आर टोटल हो जाएगा हमारा सिक्स ओम। कितना हो जाएगा, सिक्स ओम। यहाँ पर देखिए हमारे पास इस तरीके का डायग्राम बन जाएगा। थ्री वोल्ट की बैटरी है, ये प्रतिरोध पहले से जुड़ा है दो ओम का, और इन सबका जो प्रतिरोध है वो कितना आ जाएगा बच्चों, सिक्स ओम आ जाएगा। क्या आ जाएगा, सिक्स ओम आ जाएगा। अब आपको बताइए दोनों किसमें जुड़े हैं, समानांतर क्रम में जुड़े हैं, तो one upon R is equal to one upon two plus क्या हो जाएगा, वन अपॉन सिक्स हो जाएगा। सिक्स कॉमन लेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री प्लस वन आ जाएगा, यानी कि चार बटा सिक्स आ जाएगा, यानी कि दो बटा तीन, यानी कि हमारा आर का मान जो है वो कितना आ जाएगा, तीन बटा दो आ जाएगा। क्या आ जाएगा, तीन बटा दो ओम आ जाएगा, ठीक है। टोटल प्रतिरोध जो वो तीन बटा दो आ जाएगा। हमें निकालनी है धारा, आई बराबर क्या होता है, वी अपॉन आर. वी का मान कितना है थ्री, are का मान कितना है थ्री बाई टू, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एम्पियर आ जाएगी। क्या आ जाएगी, टू एम्पियर आ जाएगी। क्लियर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा टू एम्पियर। क्या हो जाएगा, टू एम्पियर। फर्स्ट जो है ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। फर्स्ट जो है ये हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है बच्चों। <clears throat> क्वेश्चन है चार ओम के तीन प्रतिरोध एक समबाहु त्रिभुज, समबाहु त्रिभुज के रूप में जोड़े जाते हैं। इस त्रिभुज के किन्हीं दो शीर्षों के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा। समबाहु का मतलब I think ऐसे ही होगा, समबाहु त्रिभुज यानी कि सबकी भुजाएं जो है वो बराबर है, और ये क्या है, प्रत्येक भुजा में क्या है, प्रतिरोध है। मैं इसको ए बी सी कर देती हूँ। यहाँ पर प्रतिरोध के मान कितने हैं, चार ओम है।
Clear? Three resistance 4 ohm each of are connected in the form of an equilateral triangle. The effective resistance between two angle. किसी भी दो भागों के बीच में, यानी कि इसके इसके बीच में या फिर इसके इसके बीच में या फिर इसके इसके बीच में, किसी भी दो भागों के बीच में, मैं मान लेती हूँ कि ए और बी के बीच में, ए व बी के बीच में हमें क्या निकालना है, ए व बी के बीच में हमें क्या निकालना है, हमें आर निकालना है, ठीक है, टोटल आर निकालना है। तो आपको पता है कि हमें ए और बी के बीच में क्या निकालना है, प्रतिरोध निकालना है। तो इसका मतलब ये दोनों जो प्रतिरोध है ये किसमें जुड़े हुए हैं, दोनों प्रतिरोध ऑब्वियसली श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर इन दोनों का जो है, यदि मैं बी सी और ए के बीच टोटल प्रतिरोध की बात करूँगी तो आर टोटल जो वो क्या हो जाएगा, फोर और फोर कितना हो जाएगा, एट ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एट ओम हो जाएगा। तो हमारे पास डायग्राम क्या आएगा बच्चों, हमारे पास डायग्राम इस तरीके का आएगा। ये हमारे बी है, ये हमारा चार ओम है और यहाँ पर इसका प्रतिरोध कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास एट ओम। क्या आ जाएगा, एट ओम। अब दोनों के बीच निकालना है तो ये दोनों जो है बच्चों पैरेलल में जुड़े हुए हैं, किसमें जुड़े हुए हैं, पैरेलल में जुड़े हुए हैं। तो वन अपॉन आर टोटल जो है वो क्या आ जाएगा, one upon four plus one upon eight. Eight में कॉमन लूँगी तो क्या आएगा, चार दूनी आठ <clears throat> और क्या हो जाएगा, आठ एकम आठ, तो तीन बटा आठ। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर जो है वो क्या आ जाएगा, आठ बटा तीन ओम। क्या आ जाएगा, आठ बटा तीन ओम जो है ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा एट बाई थ्री ओम। क्या हो जाएगा बच्चों, सही से कैलकुलेशन करना क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन में क्या दे रखा है, ऑप्शन में बच्चों थ्री अपॉन एट भी दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या आ रहा है, यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है एट पॉइंट थ्री। क्या आ रहा है, एट पॉइंट थ्री। क्लियर। तो आज के हमारे क्वेश्चंस यहीं पर कंप्लीट होते हैं। आई थिंक मैंने कोशिश की कि जितने भी टाइप के क्वेश्चंस प्रतिरोध से, प्रतिरोधकता से, या फिर बात करें कि हम लोग एनर्जी से, वर्क से, पावर से रिलेटेड, वोल्टेज से, एम्पियर से, आवेश से, जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। क्लियर। मुरारी शर्मा जान के क्या कर लोगे, जानने में कोई फायदा नहीं है, ठीक है। यस, तो क्लास कैसी लगी बच्चों एक बार कमेंट करके जरूर बताएँ। आ, क्लास यदि आपको पसंद आ रही है तो एक बार प्लीज क्लास को लाइक करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, thank you so much, good night सभी को।